अध्याय पाँच सौ इक्यावन नरक का अवतरण भाग एक। बॉस, ये मेरे साथी भाई हैं। लिन शिन ने बोलते समय लगभग 500 जादूगरों की ओर इशारा किया, जो सभी उग्र लाल वस्त्र पहने हुए थे। इन दो दिनों के आराम से गुजरने के बाद लिन शिन का शरीर सामान्य के करीब था। अपने मानसिक बोझ को उतारने और अपनी दबी हुई भावनाओं को बाहर निकालने के बाद उसकी मानसिक शक्ति तदनुसार बढ़ी हुई प्रतीत हुई। नंबर एक जादूगर टीम के कप्तान के रूप में वह स्पष्ट रूप से इतने लंबे समय तक आराम नहीं कर सकते थे। होश में आने के बाद वह तुरंत अपने पद पर लौट आए। उस दिन ली झेंगजी के बुलावे के अलावा लोंग हाओचेन को जादूगर मंदिर से कोई आदेश या अनुरोध नहीं मिला। दूसरे शब्दों में, मैं पूर्ण स्वतंत्रता की स्थिति में था। कम से कम अभी के लिए लिन शिन अभी भी नंबर एक जादूगर टीम का कप्तान था। अत्यंत दयालुता से भरे उनके निमंत्रण के साथ ली शिन के साथ लोंग हाओचेन का तीन लोगों का समूह किले में पहुंचा। टोम्बल माउंटेन पास में लिनशिन की स्थिति के साथ उनके लिए पहचान प्रमाण बनाना आसान नहीं हो सकता था। किले के मोर्चे की रक्षा करने वाले एकमात्र लोग भारी कवच पहने हुए ये सभी लंबे और हृष्ट-पुष्ट योद्धा थे। ये योद्धा लगभग सभी योद्धा के मंदिर द्वारा भेजे गए अतिरिक्त सैनिक थे और उनके पीछे के रक्षक जादूगर थे। किले में जादूगरों की संख्या किसी को भी आश्चर्यचकित करने के लिए काफी थी। जहां तक नजर जा सकती थी, लोंग हाओचेन ने शहर की दीवारों पर 2000 से अधिक जादूगरों को देखा। और इसके अलावा विभिन्न तत्वों के सभी जादूगरों को अलग अलग जादूगर दस्तों को सौंपा गया था और वे अलग अलग रंग के वस्त्र पहने हुए थे, जो अपने कार्य का प्रमाण प्रदर्शित कर रहे थे। जब किसी ने दूर से देखा तो राक्षस बैरकों के बीच आठ राक्षस देव स्तंभ मजबूती से खड़े दिखाई दे रहे थे। उनमें से सात ने केंद्र में एक के चारों ओर एक घेरा बनाया, जो विशेष रूप से विशाल था। इस दानव देव स्तंभ के ऊपर घनी बैंगनी चमक लगातार उभरी हुई थी और बैंगनी काली रोशनी के बीच एक उग्र चेहरा दिखाई दे रहा था। इन्फिनो दानव मारबास को राक्षस देवताओं में पांचवां स्थान दिया गया था। चून की मृत्यु का दानव देवता समीनागा प्रतिरोधी ड्रैगन माउंटेन दर्रे की रखवाली कर रहा था। इन्फिनो दानव देवता मारबास यहाँ चारों ओर रख रहा था। इससे ये देखा जा सकता था कि दानव पक्ष इस टोम्बल माउंटेन दर्रे को कितना महत्व देता था। इतने लंबे समय तक चले पवित्र युद्ध के बाद टोम्बल माउंटेन दर्रा सबसे कम हताहतों वाला पक्ष था। यह न केवल मानव हताहतों के बारे में था, बल्कि दानव हताहतों के बारे में भी था। ऐसा इसलिए है क्योंकि अधिकांश समय में दोनों पक्षों के जादूगर एक दूसरे का विरोध कर रहे थे और कोई भी आसानी से दुश्मन संरचनाओं की सुरक्षा को तोड़ने में सक्षम नहीं था। जादुई ताकत के मामले में टोम्बल माउंटेन दर्रा दुश्मन से जरा भी कमतर नहीं था और अपनी जादुई संरचनाओं का उपयोग करते हुए इलाके का लाभ था। मारबास ने कुछ बार व्यक्तिगत रूप से भी हस्तक्षेप किया, लेकिन कभी भी स्थिति को पलटने में कामयाब नहीं हुए, हर बार विफलता के कारण निराश होकर वापस आ गए।
जादूगरों, टीम में शामिल अग्नि जादूगर लॉन्ग हाओचेन के समूह को उत्सुकता से देख रहे थे। पूरी तरह से अपनी सुनहरी कवच वाली वर्दी पहने हुए लॉन्ग हाओचेन निस्संदेह ध्यान का सबसे बड़ा केंद्र था। हालाँकि, चूँकि वे दृढ़ता से अनुशासित थे, कोई नहीं उसने कुछ टिप्पणी बुदबुदाया। लिन शिन ने अपनी आवाज़ काफ़ी धीमी करते हुए लॉन्ग हाओचेन से पूछा, बॉस, हम कब जा रहे हैं? आइए दक्षिणी किले में युवाना युवान को खोजने चलें। टोम्बल पर्वत दर्रे के दक्षिण में योद्धा के मंदिर का किनारा था। लॉन्ग हाओचेन से मिलने के बाद लिन शिन दूसरों से मिलने के लिए और भी अधिक उत्सुक हो गया। लॉन्ग हाओचेन ने एक फीकी मुस्कान बिखेरी, जल्दी करने की कोई ज़रूरत नहीं है। चूँकि हम टोम्बल माउंटेन दर्रे के अंदर आ गए हैं, हमें मदद करने की पूरी कोशिश करनी चाहिए और फिर कुछ लड़ाइयों के बाद हम फिर से देखेंगे कि क्या हम वास्तव में टोम्बल माउंटेन दर्रे तक अपनी मदद पहुँचाने के लिए कुछ योगदान पा सकते हैं। निस्संदेह, जब यहाँ कुछ और समय तक रुकने का निर्णय आया तो उनके मन में कुछ और ही विचार थे। लॉन्ग तियानयिंग और ली झेंगजी के शब्दों ने उन्हें छह महान मंदिरों को वास्तव में एकजुट करने के महत्व का गहराई से एहसास कराया और उन्होंने यह आशा लॉन्ग हाओचेन के कंधों पर डाल दी। राक्षसों के खतरे के खिलाफ एकजुट होने के लिए सबसे पहले छह महान मंदिरों को समझना आवश्यक था। ज़ाहिर तौर पर युद्ध का मैदान उसके लिए सबसे अच्छी जगह थी। हमारा टोम्बल माउंटेन पास हमला करने के लिए अजेय है, आप जैसे बाहरी व्यक्ति को कुछ भी करने की कोई आवश्यकता नहीं है। पास से एक ठंडी आवाज़ आई। लॉन्ग हाओचेन का समूह पीछे मुड़ा और देखा कि एक पुरुष और एक महिला दर्जनों जादूगरों के साथ थे। वे जुआन युवान यान और टैन वान थे। टैन वान आगे चल रहा था और जुआन युवान यान कुछ कदम पीछे। वे दोनों पूरी तरह से जादुई वस्त्र पहने हुए थे, जिससे कुछ मज़बूत जादुई उतार चढ़ाव धुंधले पड़ रहे थे। उन्हें देखकर लिन शिन चौंक गई, लेकिन तुरंत उस पर गुस्सा हो गई। उसने ठंडी हँसी निकाली, तुमने क्या कहा? जुआन युवान युवान के मन में ली शिन के प्रति ईर्ष्या की स्पष्ट झलक थी। टैन यान की अभिव्यक्ति अभी भी अजीब थी, क्योंकि उसने जल्दी से ली शिन के पास खड़े लिन शिन पर नज़र डाली और ठंडे स्वर में घोषणा की, टोम्बल माउंटेन पास को बाहरी हिस्सों की आवश्यकता नहीं है। लिन शिन, नंबर एक जादूगर दस्ते के कप्तान के रूप में, आप अभी भी स्पष्ट अनुमोदन के बिना किले के अंदर बाहरी हिस्से लाए। इस मामले की जानकारी मंदिर को दी जाएगी। लिन शिन ने स्पष्ट जटिल दृष्टि से टैन वान को देखते हुए अपनी भौहें सिकोड़ ली, लेडी वानजी, इसकी आवश्यकता क्यों होगी? जैसे ही लेडी वानजी की अपील सामने आई, टैन वान का शरीर कांपने लगा, लेकिन उसने तुरंत अपनी भावनाओं को दबा दिया, कैप्टन लिन, कृपया गरिमा के साथ व्यवहार करें। मैं विंडफ्यूरी लीजन का कप्तान हूँ, कोई महिला नहीं। मैं तुम्हें तुरंत आदेश दे रहा हूँ कि इन लोगों को हटा दो, अन्यथा मुझ पर निर्दयी बनने का दोष मत लगाना।
विंड फ्यूरी स्क्वाड शीर्ष दस जादूगर दस्तों से संबंधित नहीं था, लेकिन एक जादूगर दस्ता था जो सीधे तौर पर मेज टेंपल लीडर ली झेंगजी के अधीन था। ली झेंगजी ने इस पिछले पवन तत्व जादूगर दस्ते को अपनी कमान के तहत रखा था। स्थिति के संदर्भ में विंड फ्यूरी लीजन स्पष्ट रूप से शीर्ष दस दस्तों से बेहतर था, जिसका अर्थ ये था कि टैनवान स्पष्ट रूप से लिन शिन के वरिष्ठ अधिकारी थे। लिन शिन के चेहरे पर सफ़ेद दाग आने से पहले लालिमा आ गई थी, लेकिन टैन वान के सामने वह फटने को तैयार नहीं था जैसा कि वह होने वाला था। लॉन्ग हाओचेन ने उसके कंधे को थपथपाया और मुस्कुराते हुए कहा, उसे रहने दो, लिन शिन। टोम्बल पर्वत दर्रे के बाद से इन्हें हमारी सहायता की आवश्यकता है, हम अभी नीचे जाएँगे। ऐसा कहते हुए वह कयर और हान यू की ओर मुड़ा और किले की ओर जाने लगा। एक मिनट रुको, टैन वान ने अचानक कहा। लॉन्ग हाओचेन ने पलट कर पूछा, क्या कैप्टन टैन वान मुझे बुला रहे हैं? टैन वान ने सिर हिलाया, उसकी निगाहें बहुत तेज हो गईं। अनंतिम होली नाइट लीडर के टोम्बल माउंटेन पास पर लौटने से पहले क्या मेरे साथ नोट्स की तुलना करके उससे मार्गदर्शन मांगना संभव होगा? मैं आपके साथ नोट्स की तुलना करूँगा। लॉन्ग हाओचेन के बोलने की प्रतीक्षा किए बिना कईर इसे सहन करने में असमर्थ हो गया। उसके भीतर से हत्या के इरादे का एक अत्याचारी विस्फोट फूट पड़ा। लॉन्ग हाओचेन सहना जारी रख सकती थी, लेकिन वह ऐसा नहीं कर सकी। यदि कोई इतना अहंकारी बना रहा तो देर सवेर कय्यर का क्रोध से फूटना तय था। कय्यर द्वारा जारी हत्या के इरादे के सामने जादूगरों के समूह के चेहरे पर अभिव्यक्ति तुरंत बदल गई। टैन वान और जुवानयुवान यान के अलावा वे सभी ज़मीन पर गिर गए और केवल अपनी आध्यात्मिक ऊर्जा को उत्तेजित करने के लिए दौड़कर उसके हत्या के इरादे के हमले का सामना करने में कामयाब रहे। टैन वान और जुआनयुवान यान भी परेशान दिखे। जुआनयुवान यान ने पहले कै को सील काटते हुए देखा था और उसका प्रदर्शन बेहतर था, लेकिन टैन वान बहुत आश्चर्यचकित था। कईयर की हत्या का इरादा क्रूर, तुलना से परे अत्याचारी था। इससे पहले कि वह इसे उपयोग में लाती, उसके किसी भी हिस्से को भागने की अनुमति नहीं दी गई। इसके लिए काफ़ी स्तर के प्रशिक्षण और साधना की आवश्यकता थी। लॉन्ग हाओचेन ने कयर के कंधे पर दबाव डाला, इसे भूल जाओ। छह महान मंदिर एक ही परिवार हैं। हमारी सेना का ध्यान दुश्मन पर केंद्रित होना चाहिए, न कि आंतरिक लड़ाई पर। चलो भी, इतना कहकर उसने कयर को पीछे मुड़ने और किले से नीचे जाने के लिए खींच लिया। ली शिन ने टैन वान पर गहरी नज़र डाली और बाहर लॉन्ग हाओचेन के समूह का पीछा किया। लिन शिन अपनी मुट्ठी बंद करने से खुद को रोक नहीं सकी और टैन वान को घूर कर देखने लगी। इसके बाद जुवानयुवान यान ने तिरस्कार किया, ल न शिन, ऐसे मामलों को दोबारा न होने दें। अन्यथा हम आप पर कदाचार का आरोप लगाएँगे। दफ़ा हो जाओ यहाँ से, क्या ये कोई जगह है जहाँ तुम अपना मुँह बंद करोगे?
लिन शिन का दबा हुआ क्रोध लगभग तुरंत ही जल उठा। वह टैन वान के खिलाफ जाने का कोई रास्ता नहीं ढूंढ पा रहा था, लेकिन वह जुवानुवान यान से थोड़ा भी नहीं डरता था। आप जुआन युवान यान का स्वभाव भी अच्छा नहीं था और वह लिन शिन पर क्रोधित हो गया। अपने हाथों में सफ़ेद छड़ी से निशाना साधते हुए उसने प्रकाश का एक तीर बनाया और उसे लिन शिन की ओर चलाया। लिन शिन के मन में तिरस्कार की दृष्टि थी। उसकी आँखें नीली रोशनी से चमक उठी और उसका शरीर तुरंत पानी की लहरों से तरंगित हो गया। दो मीटर की दूरी में प्रकाश का वह तीर सीधे विघटित हो गया और तुरंत एक तेज फीनिक्स चीख लिन शिन के ऊपर चढ़ गई। उसके शरीर से एक तेज नीली आग निकली, जो उसके चारों ओर हवा में फैल गई। लिन शिन के ऊपर एक फीनिक्स रूप सघन है, जो जुआन युवान यान के सामने है। उसकी आँखें भी हत्या के कुत्सित इरादे से फूट रही थीं, पहले से ही हत्या की भावना से भरी हुई थी। पर्याप्त ऊँचा। जुआनुवान यान की ओर मुड़ने से पहले दोनों के बीच खड़े होकर टेनवान गुस्से में चिल्लाया, हम जा रहे हैं। इतना कहकर वह मुड़ी और चली गई। न तो जुआन युवान यान और न ही लिन शिन टैन वान को उत्तर दे सके। जैसे ही टैन वान ने लिन शिन के चारों ओर उठ रही आग की लपटों को गहराई से देखा, उसकी आँखें गुस्से से चमक उठी। हड़बड़ाहट के बाद वह मुड़ा और चला गया। नीली लपटें धीरे धीरे कम हो गईं, जबकि लिन शिन ने अप्रिय ढंग से हवा में थप्पड़ मारा, आग की लपटें सभी दिशाओं में फैल गईं। दूसरी ओर ली शिन हाओचेन दूर जा रहा था। मैं ठीक हूँ बहन। लॉन्ग हाओचेन ने स्वाभाविक रूप से समझा कि ली शिन उसे आराम देना चाहता था। ली शिन ने आह भरी, फिर कहा, जिसके बारे में बोलते हुए लिन शिन के लिए चीजें काफी कठिन रही हैं। टेन वान और जुवान युवान यान के साथ उनका विरोधाभास मुझसे बहुत जुड़ा हुआ है। हम लॉन्ग हाओचेन की नज़र काफी उत्सुक थी। मैंने पाया कि लिन शिन टेन वान के प्रति काफी सम्मानजनक है, लेकिन फिर भी वह उसकी आलोचना करने पर जोर देती रही। केवल दो दिन पहले लॉन्ग हाओचेन ने नाइट टेंपल के पवित्र शूरवीरों के अनंतिम नेता के रूप में नेताली झेंगजी से मुलाकात की थी। यहाँ तक कि जादूगर मंदिर में टैन वान की पहचान के बावजूद उसके प्रति इतना कठोर व्यवहार करने का कोई रास्ता नहीं था। लॉन्ग हाओचेन ने पहले उल्लेख किया था कि जब टैन वान उनकी ओर बोल रहा था तो उसकी नज़र शुरू से अंत तक लिन शिन पर केंद्रित थी। वह क्रोध स्पष्ट रूप से लिन शिन से संबंधित लग रहा था। ऐसा लगता है कि वे केवल वे लक्ष्य थे जिन पर उनका गुस्सा निकाला गया था। ली शिन ने जवाब दिया, यह मामला गलतफहमी से पैदा हुआ है। जब वह छोटा था, लिन शिन टोम्बल माउंटेन पास में रहता था और टैन वान उससे कुछ साल बड़ा था। वह हमेशा उसे अपनी लेडी वानजी कहता था और जब से वह छोटी थी, उसने हमेशा उसकी अच्छी देखभाल की और उसके साथ अच्छा व्यवहार किया। लिन शिन ने बहुत कम उम्र में अपने माता पिता को खो दिया था, इसलिए वह टेन वान के प्रति बहुत स्नेही हो गया। लेकिन इन दोनों की उम्र में अंतर था और लिन शिन ने हमलों के लिए जादू का इस्तेमाल न करने की शपथ ली थी। हालाँकि टेन वान ने बार बार उसे समझाने की कोशिश की, फिर भी वह अपनी शपथ पर अटल रहा। अध्याय पाँच सौ बावन नरक का अवतरण भाग दो। फिर लिन शिन के दादा को पवित्र शहर में स्थानांतरित कर दिया गया।
मूल रूप से लिन शिन अपने दादा के साथ वहां जाने की योजना नहीं बना रहा था, लेकिन टेन वान और जुआन यान के बीच सगाई ने उसे बहुत आहत किया और उसने बाद में पवित्र शहर में अपने दादा के पीछे एक पत्र छोड़ा। इसलिए काफी समय तक उनका कोई संपर्क नहीं हुआ। उस पत्र में लिन शिन ने उसे अपनी भावनाओं के बारे में बताया, जिसे व्यक्त करने के लिए कहा जा सकता है। पवित्र शहर पहुंचने के बाद वो औषधीय जादू अनुसंधान के प्रति अपने प्रयासों के प्रति समर्पित हो गए और धीरे धीरे उन्होंने इन भावनाओं को दूर कर दिया। बाद में वह आपके साथ रास्ते में आ गया और एक दानव शिकारी बन गया। लेकिन वह नहीं जानती थी कि टैन वान ने उस पत्र को देखने के बाद उसे अपनी आंतरिक भावनाओं के बारे में भी पता चला कि वह लिन शिन से भी प्यार करती थी। इस कारण से उन्होंने अपनी निर्धारित शादी को रद्द करने के लिए मंदिर के नेता ली झेंगजी को व्यक्तिगत रूप से उपस्थित होने के लिए कहा। लेकिन मामले की अत्यधिक संवेदनशीलता के कारण मंदिर के नेता ली ने उसे एकांत में साधना करवाया। सबसे पहले यह उसकी खेती के लिए था और फिर उसे जनमत की लड़ाई के केंद्र में उजागर होने से बचाने के लिए था। टेन वान की एकांतप्रिय खेती समाप्त होने के बाद और जब वह लिनशिन की तलाश में गई तो वह पहले से ही एक दानव कातिल बन चुकी थी और वह आपके अलावा भी कई खोजों को खोजने गई थी। इस तरह मामला खत्म हो गया। और जब वे टोम्बल माउंटेन पास पर मिले तो लिन शिन पहले ही मेरे साथ युगल बन चुके थे। ली शिन की कहानी सुनकर उन तीनों ने एक दूसरे की ओर देखा और हान यू ने बहुत अजीब तरीके से कहा, ये प्यार से पैदा हुई नफरत का मामला है। ली शिन की मुस्कान कड़वी थी, ऐसा माना जा सकता है। इसी कारण से मुझे टेन वान बेहद पसंद आया और दयनीय चाहे उसके साथ कुछ भी हुआ हो, लिन शिन और मैं यथासंभव सहिष्णु रहे हैं। ये पता चला कि टोम्बल माउंटेन पास पर लौटने के बाद सभी को गलतफहमी के बारे में पता चला। आखिरकार लिन शिन और मैं सोच रहे थे कि जिस समय हम डेटिंग कर रहे थे उस समय उसकी जुआन युवान यान से शादी हो चुकी थी। यह मामला कारकों का एक राक्षसी संयोजन है जहां किसी को भी दोषी नहीं ठहराया जा सकता है। शुरुआत में टैन वान का रवैया अभी भी हमारे प्रति बहुत अच्छा था, लेकिन जब लिन शिन ने मेरी खातिर आक्रामक जादू का प्रशिक्षण लेने का फैसला किया तो टैन वान का रवैया काफी बदल गया और यदि संभव हो तो इसका गुस्सा उस पर भी निकाला गया। और इसके अलावा वह मानती थी कि यह तथ्य कि वह लिन शिन के साथ नहीं मिल सकती, दानव शिकार दस्ते से संबंधित थी। आप सभी लिन शिन की टीम के सदस्य हैं, इसलिए आपका पिछला रवैया इसी कारण से होना चाहिए। हान यू ने एक कड़वी मुस्कान छोड़ी, तो हम निर्दोष रूप से ऐसी आपदा में फंस गए। लॉन्ग हाओचेन ने प्रतिक्रिया व्यक्त की, टैन वान की भावनाओं की प्रतिक्रिया ने उसे काफी दयनीय बना दिया। उन्होंने आशा व्यक्त की कि भविष्य में समाधान का अवसर मिल सकता है। ली शिन ने उत्तर दिया, मुझे डर है कि यह बहुत कठिन होगा।
जब तक मैं नहीं जाता, उसकी नाराज़गी गहरी है। लेकिन लिन शिन ने पहले ही मेरे लिए इतनी बड़ी कीमत चुकाई है, मैं पहले ही इस बिंदु पर पहुंचकर बहादुर और दुर्जय दिखने वाला शूरवीर शर्मा जाने के अलावा कुछ नहीं कर सका। इतना कुछ झेलने के बाद उसे लिन शिन से बहुत प्यार हो गया। वह उस आदमी से कैसे प्रभावित नहीं होती जिसने सिर्फ़ एक लड़की की खातिर अपने जीवन के इतने साल समर्पित कर दिए। ठीक इसी समय पहाड़ी दर्रे के अंदर से एक तेज चीख गूंज उठी। उनकी पूरी रेंज में माहौल तुरंत तनावपूर्ण हो गया। ली शिन की अभिव्यक्ति बदल गई, राक्षस हमला कर रहे हैं। मैं लिन शिन में भाग लेने के लिए वापस आऊँगा। हाओ चैन, आप पहले मंदिर में आराम करने के लिए वापस जा सकते हैं। लॉन्ग हाओ चेन ने उत्तर दिया, राक्षसों का विरोध करना हर किसी का कर्तव्य है। चलो, हमें तो वापस जाना ही है। मेरा मानना है कि टैन वान को इस समय अपने काम का सख्ती से पालन करना चाहिए और वह हमें प्रबंधित नहीं करेगा। कहते हुए उसने किले तक जाने की पहल की। पवित्र शूरवीरों के नेता के रूप में अपने सम्मान की खातिर शांति से प्रतिक्रिया करते हुए उन्होंने राक्षसों का विरोध करना नहीं छोड़ा। ये रवैया केवल ली शिन की गुप्त प्रशंसा ही अर्जित कर सका, जिससे उसका छोटा भाई पहले से भी अधिक परिपक्व हो गया। जब हर कोई किले में लौट रहा था तो तुरंत मज़बूत तात्विक उतार चढ़ाव महसूस हुआ। ये मौलिक तरंगे जादूगरों द्वारा जारी नहीं की गई थीं, बल्कि टोम्बल पर्वत दर्रे से उत्पन्न हुई थीं। लॉन्ग हाओचेन ने किले की ज़मीन पर स्पष्ट रूप से नज़र डाली, हर 50 मीटर पर गोल जादुई संरचनाएँ देखी, सभी दूधिया सफ़ेद रंग की थीं। हल्की जादुई लहरें हल्के सफ़ेद आभामंडल फैलाती हैं जो किले के हर कोने को ढक देती हैं। लॉन्ग हाओचेन ने महसूस किया कि इन जादुई संरचनाओं का एक संयुक्त प्रभाव था, जब तक जादुई संरचनाओं में प्रवेश किया गया, जादुई सार की अवशोषण दर कम से कम 10 प्रतिशत अधिक थी। और ये जादुई संरचनाएँ प्रत्येक मौलिक उपयोगकर्ता पर लागू होती प्रतीत हुई। दूर से आसमान में काले बादल छाए हुए दिखाई दे रहे थे। दूरी में आठ दानव देव स्तंभों से अंधेरे की कुछ तेज साँसें निकल रही थीं। राक्षसों की सेनाएँ बिल्कुल भी तेज नहीं थीं, कोई केवल गहरे सार की परत दर परत देख सकता था। दानव सेनाओं के रैंकों से बुलबुले उठते हुए आकाश में काले बादलों में बदल गए। काले बादलों के केंद्र में नरक का राक्षस देव स्तंभ था। ये ई नफेनो दानवों का एक संयुक्त हमला था, अभी भी दूर होने के बावजूद किले की दृष्टि से उनके पास पहले से ही एक शक्तिशाली दमनकारी शक्ति थी। टोम्बल माउंटेन दर्रे के बाहर की हवा में टेढ़ी मेढ़ी लहरें दिखाई देने लगी, जो रक्षात्मक संरचना के कार्यरत होने का संकेत था। ये डेथ गॉड की स्थिति के कारण था कि कईर इसे तोड़ने में कामयाब रहा था, केवल एक बहुत छोटी सी दरार बनाकर उन्हें एक फ्लैश में गठन में जाने दिया। लेकिन इस प्रकार की बड़े पैमाने पर दुर्घटना एक अलग कहानी थी। संरचना की नाकाबंदी के कारण टोम्बल माउंटेन दर्रे के अंदरूनी हिस्से में अंधेरे का थोड़ा सा भी रिसाव नहीं हुआ।
किले में बड़ी मात्रा में चमकदार जादुई सार जगमगा उठा, अधिकांश गुण जल, अग्नि, पृथ्वी, वायु और प्रकाश एक साथ एकत्रित हो गए। टोम्बल माउंटेन पास के दस दस्ते जवाब दे रहे थे। उनमें से पाँच किले की रक्षा कर रहे थे, उन योद्धाओं के साथ खड़े थे जो उनके लिए विरोध कर रहे थे, जिससे पूरा किला भर गया था। लॉन्ग हाओचेन का समूह तुरंत लिनशिन के पक्ष में शामिल हो गया, ये देखकर कि लिनशिन ने इन जादूगरों को इस समय मंत्रोच्चार शुरू करने का आदेश दिया। वे आध्यात्मिक ऊर्जा को संपीड़ित करने में विशेषज्ञता वाले पाँचवें स्तर के मंत्र का जाप कर रहे थे। चूँकि राक्षस अभी भी बहुत दूर थे, वे अभी तक अपने जादू की इष्टतम सीमा तक नहीं पहुँचे थे। एक जादूगर के जादू की दूरी की सीमाएँ थीं, जिससे उसकी पूरी शक्ति को प्रकट करने के लिए एक निश्चित दूरी की आवश्यकता होती थी। जादूगर जितना ताकतवर होता, ये दूरी उतनी ही बढ़ती जाती। लॉन्ग हाओचेन ने पाया कि इस टीम के सभी जादूगर डेविड का एक सितारा बनाते हुए छह के समूह में रह रहे थे। जब वे जप कर रहे थे तो उनके हाथों में डंडियों ने उनके बीच एक ही तत्व का सार एकत्र किया, जो तेजी से आध्यात्मिक ऊर्जा को संघनित कर रहा था। संयुक्त जादू। लॉन्ग हाओचेन की मौलिक संवेदनशीलता के साथ वह समझ सकता था कि यह संयुक्त जादू न केवल उसके जादू को मजबूत करने के लिए था, बल्कि उसकी हमले की सीमा को भी बढ़ाने के लिए था। ये निश्चित रूप से विजार्ड टेंपल द्वारा की गई एक विशेष जांच थी। निश्चित रूप से वे नाइट टेंपल की तुलना में एक शक्तिशाली मंदिर के रूप में जाने जाने के पात्र थे। लिन शिन ने इन जादुई संरचनाओं में भाग नहीं लिया। लॉन्ग हाओचेन के समूह को अपनी ओर लौटते देखकर वह तुरंत खुश हो गया। रोब जमाना। लिन शिन कुछ कहना चाहता था, लेकिन लॉन्ग हाओचेन ने उसे रोक दिया, आइए, अभी हमारे पास जो कुछ भी है, उसके साथ दुश्मन का सामना करें। हम आपके आदेश पर रहेंगे। अच्छा। इन दो वर्षों के गुस्से का अनुभव करने के बाद लिन शिन पहले से बहुत अलग हो गया था और स्पष्ट रूप से लॉन्ग हाओचेन पर बहुत कम निर्भर हो गया था। राक्षसों की सेनाएँ धीमी गति से आगे बढ़ीं, लेकिन वे चट्टानों से भी अधिक कठोर लगीं। हर बार जब वे आगे बढ़ते थे, उनकी सेना को स्थिरता मिलती थी। काली हवा के प्रवाह ने धीरे धीरे राक्षसों की सेनाओं को घेर लिया और किले से कोई भी धीरे धीरे उनकी उपस्थिति को पहचानने में असमर्थ हो गया। टोम्बल पर्वत दर्रे में जादुई लहरें भी चमकने लगीं, बिल्कुल प्राचीन काल के एक अत्यंत शक्तिशाली जादुई जानवर की तरह जो किसी भी क्षण अपना सबसे बड़ा हमला करने के लिए तैयार था। दोनों ओर से दमनकारी शक्ति अत्यंत भयानक थी। इंसान बनो या राक्षस, वे सभी महत्वपूर्ण बिंदुओं पर पहुँच रहे थे जब दोनों तरफ से हमले हुए। ऊपर से देखने पर पता चला कि दोनों किनारों का रंग बिल्कुल अलग था। दानव पक्ष बैंगनी रंग के साथ काला था और टोम्बल पर्वत दर्रा असंख्य रंगों से चमक रहा था। उस विशाल प्रोविडेंस को देखकर नौवें चरण का बिजली घर भी महत्वहीन महसूस करेगा।
लिन शिन लोंग हाओचेन के बगल में खड़े होकर धीरे से बोल रहे थे, पहली झड़प सबसे हिंसक होगी। दोनों पक्ष एक दूसरे पर पूरी ताकत से वार करेंगे, लेकिन इससे कोई हताहत नहीं होगा। फिर भी हम में से कोई भी अपनी सारी शक्ति लगाकर लापरवाही करने का साहस नहीं करेगा, अन्यथा यदि शत्रु हावी हो गया तो इसका परिणाम पूर्ण दमन होगा। प्रथम संघर्ष समाप्त होते ही राक्षस हमें घेरने लगेंगे। वही लड़ाई की असली शुरुआत होगी। मेरी आग का दिल कुछ खास है, अपनी शक्ति के साथ एकजुट होने में असमर्थ है। जिस समय शत्रु हमें घेर लेगा, उसी समय मैं आक्रमण करना प्रारंभ करूँगा। लोंग हाओचेन ने पूछा, अगर मैं समर्थन जादू का उपयोग करूँ तो क्या उनका कॉम्बो जादू प्रभावित होगा? लिन शिन ने थोड़ा सोचा, चलो राक्षसों द्वारा बाढ़ लगा ना शुरू करने के बाद देखने की कोशिश करें। मुझे चिंता है कि आवश्यक उतार चढ़ाव प्रक्रिया को प्रभावित कर सकते हैं। और इसके अलावा मेरे भाइयों की शक्ति बिना किसी समस्या के राक्षसों के हमले का विरोध करने के लिए पर्याप्त है। लिन शिन की समझदारी समझ में आई। हालाँकि उन्हें लोंग हाओचेन पर पूरा भरोसा था, लेकिन वे अनावश्यक जोखिमों से बचने की उम्मीद करते थे। पवित्र युद्ध शुरू होने के बाद टुम्बल माउंटेन पास को राक्षसों के हमलों का सामना करने की आदत हो गई, जिसका अर्थ ये था कि लोंग हाओचेन के हस्तक्षेप के बिना भी वे अभी भी बिना किसी समस्या के दुश्मन के हमलों का सामना करेंगे। चूंकि मामला यही था, तो लोंग हाओचेन को जोखिम क्यों लेने दिया गया? यदि विपरीत प्रतिक्रिया होती है तो क्या इससे आपके बॉस की प्रतिष्ठा नष्ट नहीं हो जाएगी? लोंग हाओचेन ने शांति से सिर हिलाया। उन्होंने कभी भी इतने सारे जादूगरों के साथ मिलकर काम नहीं किया था, खासकर जब वे संयुक्त जादू का उपयोग करने की स्थिति में थे। इसलिए उन्हें पूर्ण आत्मविश्वास नहीं था, और लिन शिन के शब्दों से वह ये निष्कर्ष निकालने में सक्षम थे कि जादूगर मंदिर के इन सदस्यों में पर्याप्त आत्मविश्वास था। चूंकि चीजें ऐसी ही थीं, तो वह खाली जोखिम क्यों लेगा? प्रबल तात्विक लहरें उग्रता में बढ़ रही थीं और दूर की राक्षस सेना बिना किसी पूर्व संकेत के अचानक तेज हो गई। आकाश में हिंसक बैंगनी काली आग तेजी से भड़क उठी, जिसने धीरे धीरे एक उग्र शैतान चित्र का आकार ले लिया। वह कुछ गड़बड़ है। लिन शिन की अभिव्यक्ति बदल गई। कई बार राक्षसों से हाथ मिलाने के बाद वह जानता था कि यह राक्षसी आक्रमण सामान्य की तुलना में काफी जल्दी था। ठीक इसी क्षण विशाल शैतान चित्र धीरे धीरे ऊपर की ओर देखने लगा। उसके मुंह से एक बैंगनी काली किरण निकली और तुरंत सात अलग अलग रंग की किरणें आगे की ओर फेंकी गईं। अध्याय पाँच सौ तिरपन नरक का अवतरण भाग तीन। टोम्बल पर्वत दर्रे से भी गंभीर और ठंडे मंत्रों को स्पष्ट रूप से सुना जा सकता था, क्योंकि आठ राक्षस देव स्तंभ एक साथ एकत्र हुए थे। शैतान का वह चित्र और भी अधिक केंद्रित लग रहा था, मानो वह एक सच्चे पैशाचिक सोलेस के रूप में जाग गया हो, जो खुद को किले में लॉन्च करने के लिए तैयार हो। एक वर्जित मंत्र। महान आठ दानव देवता इस निषिद्ध मंत्र को तैयार करने के लिए हाथ मिला रहे थे।
जब तक ये खोपड़ी आगे की ओर उड़ रही थी, पिछले काले बादल उसके रास्ते में वापस आ गए और उसकी तेज उड़ान के दौरान उसमें विलीन हो गए। निषिद्ध मंत्र, लिन शिन ने चिल्लाकर कहा। बड़ी भावनाओं के साथ उन्होंने तुरंत आदेश दिया, पुल योर अटैक्स। हम उस चीज को करीब नहीं आने दे सकते। राक्षसों ने अचानक स्थिति बदल ली थी और बिना किसी तैयारी के टोम्बल पर्वत पर कब्जा कर लिया था। और ऐसा प्रतीत हुआ कि स्थिति में ये परिवर्तन सभी जादूगरों के हमलों के साथ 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 अन्य राक्षस देवताओं की शक्ति का उपयोग करके मारबास के आदेश से शुरू किया गया था। जैसे ही उग्र खोपड़ी युद्ध के मैदान में प्रकट हुई, किले के अधिकांश जादूगरों को ऐसा लगा जैसे उनका खून जम गया हो। यहाँ तक कि टोम्बल पर्वत दर्रे की रक्षा करने वाली सील ने भी उन्हें सुरक्षा का कोई एहसास नहीं दिलाया। ये सब बहुत अचानक था। इस मंत्र को पूरा करने में आठ राक्षस देवताओं को बहुत कम समय लगा। टोम्बल माउंटेन पास उस अचानक विस्फोटक शक्ति का मुकाबला करने के लिए पहले से ही समय से बाहर था। किले में जादूगर दस्तों के सभी कमांडर अनुभवी थे। लिन शिन की तरह उन सभी ने तुरंत उत्तर दिया। किले से बड़ी संख्या में जादू की लपटें फूटी, जो उस भयानक निषिद्ध जादू का सामना करने के लिए मूसलाधार बारिश की तरह एकत्रित हो गईं। हान यू, मेरी मदद करो। लॉन्ग हाओचेन ने पास में मौजूद हान यू की ओर धीमी आवाज में कहा और सीधे ध्यान में बैठ गया। उसमें से एक सूक्ष्म धीमा मंत्र निकला, जो विचित्र समय पर बजता रहा और एक छोटे से क्षेत्र में गूंजता रहा। जैसे जैसे उनकी खेती बढ़ती गई, लॉन्ग हाओचेन की न्याय करने की क्षमता भी बढ़ती गई। जैसे ही शैतान की खोपड़ी प्रकट हुई, उसने पहले ही तय कर लिया था कि टोम्बल माउंटेन दर्रा निश्चित रूप से उसके सामने टिक नहीं सकता। निस्संदेह वह भी नहीं कर सका, लेकिन उसे अपना सर्वश्रेष्ठ शॉट देना था, भले ही वह केवल थोड़ा समय ही खरीद सके। उसे टॉम्बल माउंटेन पास को घातक हमले से निपटने के लिए कुछ समय देने के लिए अपना सर्वश्रेष्ठ प्रयास करना था। हान यू लॉन्ग हाओचेन के पीछे ध्यान में बैठा था, उसके दोनों हाथ उसकी पीठ पर थे। उसे हाओचेन से जोड़ने वाली निरोधक संधि के साथ आध्यात्मिक ऊर्जा संचारित करना बहुत आसान हो गया। लिन शिन की स्पिरिट गैदरिंग पिल के उपयोग के बिना भी इसकी दक्षता समान थी। इस बीच उन्होंने अपने blessing of light spiritual stove का भी उपयोग किया। यही असली कारण था कि लॉन्ग हाओचेन ने उनसे अपनी सहायता खो दी थी। सोने के पिघले हुए कवच से आने वाली नारंगी चमक की शक्ति अधिक हो गई और प्रकाश का शुद्ध सार आश्चर्यजनक गति से लॉन्ग हाओचेन की दिशा में इकट्ठा हो रहा था। वास्तव में लॉन्ग हाओचेन को यह नहीं पता था कि आठ राक्षस देवताओं के अचानक विस्फोट और पूरी ताकत से हमले का उससे गहरा संबंध था। पिछले कुछ दिनों में प्रतिरोधी ड्रैगन माउंटेन पास के मृत्यु के देवता सेमिनागा ने गंभीर चोटों के कारण खुद को एकांत में रख लिया था और उसकी सेना काफी हद तक हार गई थी और सिट्री की नौसेना को भी गंभीर क्षति हुई। दो बड़े किलों में गंभीर समस्याओं का सामना करना पड़ा। रिपोर्ट प्राप्त होने पर दानव देवता सम्राट की पहली प्रतिक्रिया मनुष्यों के खिलाफ जवाबी हमला शुरू करने की थी। हालांकि उन्होंने यह नहीं सोचा था कि इंसानों में बदला लेने की क्षमता होती है, लेकिन जो हुआ वह सच था।
दानव देवता सम्राट का लक्ष्य केवल मानवीय शक्तियों को कमज़ोर करना हो सकता है, लेकिन यह निश्चित रूप से बौद्ध धर्म का शांतिवादी अभ्यासी नहीं था। टेंपल एलायंस के जवाबी हमलों में अचानक वृद्धि को देखते हुए उन्होंने तुरंत अन्य चार महान किलों के लिए यह आदेश जारी किया ताकि टेंपल एलायंस पर यथासंभव अधिकतम दबाव डाला जा सके और जवाबी हमले के उनके सभी विचारों को खत्म किया जा सके। जिस समय लोंग हाओचेन का समूह आया, इन्फिनो दानव भगवान मारबास को अभी यह आदेश मिला था और दो दिनों के समय की तैयारी के बाद आठ महान दानव देवताओं ने निषिद्ध जादू को संग्रहित करने और इस तरह हमला शुरू करने के लिए अपने दानव देव स्तंभों पर भरोसा किया। संग्रहित निषिद्ध मंत्र को लंबे मंत्र की आवश्यकता के बिना किसी भी समय स्थानांतरित किया जा सकता है। लेकिन इससे दानव देव स्तंभों के भीतर संग्रहित आध्यात्मिक ऊर्जा का बहुत अधिक उपयोग होगा। यही कारण है कि सामान्य दानव देवता इसका आसानी से उपयोग नहीं करेंगे। टोम्बल पर्वत दर्रे को गंभीर क्षति पहुंचाने के लिए ही मारबास ने इस तरह का हमला शुरू करने का फैसला किया और मामले की अचानकता ने वास्तव में टोम्बल माउंटेन पास को बिना तैयारी के पकड़ लिया। हवा को नियंत्रित करने वाले जादूगरों की टीम ने सबसे पहले अपना आक्रमण शुरू किया। पवन जादूगर सबसे तेज थे, या तो अपने जादू में या अपने आक्रमण की गति में। हवा के बीच में तीखी आवाजों ने लोंग हाओचेन की पार्टी को डेसोलेट विस्लिंग कैविन में हुए अनुभव की याद दिला दी और एक विशाल हरा भाला सीधे शैतान के चित्र से मिला। सैकड़ों हरी बत्तियां कुछ सौ मीटर से भी अधिक व्यास में फैली उस भयानक वर्जित जादू को झकझोर रही थीं। जैसे ही यह करीब आया, शैतान का चित्र विकृत हो गया और बड़ी संख्या में बवंडर विकृत हो गए और चले गए। इसलिए केवल एक छोटा सा हिस्सा निषिद्ध मंत्र के मुख्य भाग से टकराने में कामयाब रहा, लेकिन इसने इसकी प्रगति को थोड़ा और धीमा कर दिया। दूसरा प्रकोप पृथ्वी के जादूगरों की ओर से था। आकाश में चक्की के पाटों के आकार की चट्टानें अचानक एक साथ प्रकट हुई, जो अपनी शक्ति से जेट काले वर्जित जादू को भिगो रही थीं। ये बताने की आवश्यकता नहीं है कि ऐसी परिस्थितियों में पृथ्वी तत्व जादू वायु तत्व जादू से कहीं अधिक उपयोगी है। हालांकि एक हिस्से को बाहर फेंक दिया गया था, लेकिन भारी बहुमत उस निषिद्ध जादू पर उतरा, जिससे उसकी गति एक बार फिर धीमी हो गई। लेकिन अगर कोई ध्यान से ध्यान दे तो उससे पता चलेगा कि जैसे ही चट्टानों ने शैतान के चित्र को कुचल दिया, वे तुरंत घुल गए और गायब हो गए। केवल इस निषिद्ध जादू की हमले की गति को धीमा करने में सफल रहा, लेकिन इसकी शक्ति को कमजोर करने में असफल रहा। पृथ्वी के बाद पानी या अधिक सटीक रूप से कहें तो बर्फ के जादू गाए। शानदार नीली किरणों की एक श्रृंखला आपस में जुड़ गई, एक में संघनित होकर शैतान के चित्र से भी बड़ी बर्फ की गेंद में बदल गई और उससे टकरा गई। झटका अल्पकालिक था और इससे कोई विस्फोट नहीं हुआ। टोम्बल पर्वत दर्रे के सुविधाजनक स्थान से बर्फ की वह विशाल गेंद आश्चर्यजनक गति से अपने केंद्र से एकत्रित हुई और अनगिनत काले रंग की बारिश की बूंदों में बदल गई जो जमीन पर गिर गईं। आखिरकार आग आ गई। लिन शिन की कमान के तहत जादूगरों ने छह इकाइयों में समूहीकृत होकर किले के जादुई गठन से बड़े हुए दस विशाल विस्फोटक आग के गोले बनाए, जो उल्का बौछार के रूप में खोपड़ी से मिले।
बर्फ और आग दो विरोधी तत्व थे जो एक दूसरे को चमत्कारिक रूप से अच्छी तरह से पूरा करते थे। जमा देने वाली ठंड के बाद आने वाली चिलचिलाती गर्मी दुश्मन की आंतरिक सुरक्षा को बुरी तरह भेद सकती है। लेकिन यह एक गड़बड़ लग रही थी। विस्फोटित आग के गोले उस निषिद्ध मंत्र की ओर उड़ते हुए अग्नि तत्व के उन्मादी पहलू को प्रकट करते हुए अपनी दक्षता खोते नजर आए। लेकिन वह काली खोपड़ी फिर भी क्षति को झेलने में कामयाब रही और चार मौलिक हमलों को प्राप्त करने के बाद उसने अपनी मात्रा का केवल पांचवां हिस्सा खो दिया। दूसरे शब्दों में 2000 जादूगरों का संयुक्त कार्य उनकी आक्रामक शक्ति का केवल पांचवां हिस्सा ही नष्ट करने में कामयाब रहा। ऐसे भयानक निषिद्ध जादू के अवतरण के परिणामों की कल्पना करना कठिन था। इन्फेनो डेमन मार्बास ने सुदूर टोम्बल माउंटेन दर्रे को ठंडी नजर से देखा, क्योंकि शैतान के चित्र द्वारा प्राप्त धुएं की पूंछ उसके साथ पूरी तरह से एक हो गई थी। मैं देखना चाहता हूं कि वे मेरे इस जादू का सामना कैसे करेंगे। निषिद्ध मंत्र नर्क का अवतरण। सेमिनागा वास्तव में मनुष्यों के हमलों से घायल हो गया है, और जैसा कि मैंने सुना है वह अभी भी गंभीर रूप से घायल है, यहाँ तक कि उसका डोमेन भी नष्ट होने के कगार पर पहुंच गया है। खैर, मुझे उसका बदला लेने दो। मार्बास और समीनागा के बीच दोस्ती का बेहद अच्छा रिश्ता था, क्योंकि सोललेस कबीले और इन्फेनल डेमन कबीले मूल रूप से बहुत करीबी शर्तों पर थे। एक साथ जोड़ने पर वे मोटे तौर पर कुछ चंद्रमा राक्षसों और स्टार राक्षसों से मेल खा सकते हैं, जिससे उनकी शक्तिशाली ताकत का पर्याप्त परीक्षण हो सकता है। फिलहाल वे जिस अति निषिद्ध मंत्र का उपयोग कर रहे थे वह उनका विशेष नर्क वंश था, जिसमें वे अपनी सबसे बड़ी शक्ति को उजागर करने के लिए अन्य सात महान दानव देवताओं और उनके कुलों के समर्थन का उपयोग कर रहे थे। यहाँ तक कि इसे जारी करने वाले एकमात्र व्यक्ति के रूप में भी वह इसकी शक्ति की डिग्री का आकलन करने में असमर्थ था। उस हमले को शुरू करने के बाद उसने आक्रामकता को लंबा खींचने के बारे में भी नहीं सोचा। जब तक सामने की दीवारें नष्ट हो गईं, तब तक टोम्बल पर्वत दर्रा, जो अपनी प्राकृतिक सुरक्षा खो चुका था, अधिक समय तक उनका सामना कैसे कर सकता था। जादूगर मंदिर का विनाश निश्चित रूप से टेम्पल अलायंस को मिला सबसे भयानक झटका होगा। धमाके। ठीक इसी समय हेल्स डिसेंट ने टोम्बल माउंटेन पास की रक्षा करने वाली सील पर जोरदार प्रहार किया। चार जादुई बैराज प्राप्त करने के बाद हेल्स डिसेंट ने केवल अपनी शक्ति थोड़ी खो दी, और जैसे ही वह सील से टकराया, पूरा पहाड़ कांप उठा और अव्यवस्थित रोशनी तेजी से बुदबुदाने लगी। सील ने पूरी तरह से अपनी शक्ति छोड़ दी। जैसे ही वे प्रभामंडलित हुए, वे सभी दिशाओं से संघनित हो गए। वे नर्क के अवतरण को रोकना चाहते थे और इसे दूर करने की कोशिश कर रहे थे। लेकिन नर्क के वंश से जन्मे शैतान का चित्र इस बार और भी उग्र हो गया, क्योंकि वह मुक्त होने के लिए संघर्ष कर रहा था। कोई देख सकता था कि सील के केंद्र के साथ उसके संपर्क के क्षण में धीरे धीरे अंतराल बन रहे थे, लेकिन देखने से तो यही लगता है कि उनका ब्रेकअप सिर्फ समय की बात थी। ठीक इसी समय दूसरी ओर से कई दर्जन चमकदार सुनहरी रोशनियां दागी गईं, जिसका लक्ष्य हेल्स डिसेंट में ड्रिल किए गए छेदों पर था।
इस दृश्य को देखकर लिन शिन थोड़ा कांपने से खुद को नहीं रोक सकी। सुनहरी रोशनी की दिशा की ओर देखते हुए जुआन युवान यान के प्रति नापसंदगी के बावजूद उसके पास ये स्वीकार करने के अलावा कोई विकल्प नहीं था कि उसने सुनहरे मौलिक जादू दस्ते का नेतृत्व किया था। जेड आपके आदेश के तहत ठीक है। वह तब तक इस अवसर की प्रतीक्षा में चुपचाप सहता रहा था। प्रकाश और अंधेरा मूल रूप से विपरीत तत्व थे। यदि उसने पहले हमला शुरू किया होता तो यह निस्संदेह अन्य जादूगर दस्तों की तरह ही समाप्त होता, केवल हमले के एक हिस्से को निष्क्रिय कर देता। लेकिन जैसे ही नर्क का अवतरण सील से टकराया, जो अंतराल पैदा हुआ वह उसके केंद्र तक पहुँच गया। वहाँ हमला शुरू करने से निषिद्ध मंत्र को अपरिहार्य क्षति होगी और इसका मुकाबला करने के लिए प्रकाश विशेषता का पूरा उपयोग करना होगा। इसके केंद्र पर हुए इस हमले ने हेल्स डिसेंट की शक्ति को सबसे बड़ी सीमा तक कम कर दिया। जैसा कि अपेक्षित था, उस सुनहरी रोशनी के हमले के तहत कोई स्पष्ट रूप से देख सकता था कि नर्क का वंश काफी हद तक सिकुड़ गया था। 500 प्रकाश जादूगरों के संयुक्त हमलों से विश्व स्तर पर कमजोर हो गया था। अध्याय पाँच सौ चौवन हवा का देवता भाग एक। जुआन युवान यान के हाथ में डंडा आगे की ओर था। नर्क के वंश की शक्ति को कम होते देखकर वह शांत होने के अलावा कुछ नहीं कर सका। हमला प्रभावी था। उसकी पीठ पर मौजूद प्रकाश जादूगरों को अपनी आध्यात्मिक ऊर्जा को पूरी ताकत से बाहर निकालने के लिए उसके आदेश की आवश्यकता नहीं थी, इस उम्मीद में कि वह उसे संरचना के बाहर रोक देगा। आश्चर्यजनक गति से हेल्स डिसेंट कॉन्ट्रैक्ट को देखकर उनका हमला एक बड़ी सफलता की तरह लग रहा था, लेकिन दूर के राक्षसी दानव भगवान मारबास के चेहरे पर एक अजीब सी मुस्कान थी। यदि आठ महान राक्षस देवताओं के संयुक्त हमलों को इतनी आसानी से रोका जा सकता था, तो वे उस अपील के लायक नहीं होते। ऐसा लग रहा था मानो पवित्र प्रकाश के हमले और सील के ब्लॉक के कारण हेल्स डिसेंट का आयतन कम हो गया है, क्योंकि यह अपने मूल आयतन के दसवें हिस्से तक सिकुड़ गया है। उस सटीक क्षण में जुआन युवान यान जानबूझकर लिन शिन की दिशा में देखने से बच नहीं सका। लेकिन ठीक इसी क्षण आसपास का वातावरण अचानक शांत हो गया, मानो सभी ध्वनियां तुरंत दबा दी गई हों। जुआन युवान यान ने अवचेतन रूप से अपना सिर घुमाया और घबराहट के साथ पाया कि बेहद सिकुड़ा हुआ हेल डिसेंट रुक गया था और उसके चारों ओर बड़े काले जाल फैल रहे थे, जो आश्चर्यजनक गति से फैल रहे थे, जैसे कि पूरे गठन में फैल रहे हों। अगले ही पल बैंग, एक मूसलाधार विस्फोट अतुलनीय वेग से गूंज उठा। शैतान का चित्र एक बार फिर अपने मूल आकार में लौट आया, जिससे टोम्बल पर्वत दर्रे की सील तुरंत टुकड़े टुकड़े हो गई। जुआन युवान यान और उसकी पीठ पर मौजूद 500 प्रकाश जादूगर एक ही समय में कराह उठे और बड़ी मात्रा में खून उगल दिया। हेल्स डिसेंट और भी अधिक शक्तिशाली ढंग से फूटने के लिए सिकुड़ गया था। ये निषिद्ध जादू इस हद तक आतंकित हो गया कि उसके पास पहले से ही अपनी बुद्धि थी। जुआन युवान यान का हमला वास्तव में अभी भी प्रभावी था, क्योंकि नर्क का वंश जो काफी बढ़ गया था वह अभी भी काफी छोटा था। लेकिन अभी उसके आक्रमण का सामना कौन कर सकता है? अपनी सील की सुरक्षा खो देने के बाद टोम्बल पर्वत दर्रे के सभी निवासियों को लगा कि वे एक दलदल में डूब रहे हैं और भयानक गति से आने वाले अंधेरे के सार में बह गए।
इसी समय एक बार फिर हरी बत्ती जल उठी। पवन जादूगर दस्ते की तुलना में इस बार उनका हरा रंग अधिक शुद्ध लग रहा था, जो सभी दिशाओं से फैलकर एक रूप ले रहा था विशाल बवंडर जो धरती को हिला सकता है। हेल्स डिसेंट को लपेटते हुए उसने खुद को इसके चारों ओर लपेट लिया, इसे उच्च ऊंचाई पर हमला करने का प्रयास किया और अपनी शक्ति का उपभोग करने के लिए हवा के बल पर भरोसा किया। टेन वान की कमान वाली रैम्पेंट विंड लीजन ने आखिरकार अपनी चाल चली। यदि किले की सुरक्षा में सेंध लगाना इतना आसान होता तो पवित्र युद्ध की शुरुआत के बाद से इस पर हुए सभी हमलों के सामने टिकने का कोई रास्ता नहीं था। रैम्पेंट विंड लीजन का आंदोलन पिछले पाँच दस्तों की शक्तियों से भी अधिक शक्तिशाली था। पूरी तरह से पवन जादूगरों से बना, कम से कम सातवें चरण तक पहुँच गया, जिन्होंने इस संयुक्त जादू को बनाने के लिए हाथ मिलाया। इस बवंडर की शक्ति पहले से ही एक निषिद्ध जादू के स्तर तक पहुँच गई। वे स्पष्ट रूप से बहुत लंबे समय से एक साथ थे, अन्यथा वे संभवतः इतने कम समय में सातवें चरण के साथ ऐसा जादू जारी नहीं कर पाते। बवंडर से घिरा हेल्स डिसेंट एक बार फिर सिकुड़ गया, जितना संभव हो सके बवंडर के साथ अपने संपर्क समय को कम करने की कोशिश कर रहा था। वह चट्टान की तरह स्थिर लग रहा था, ऐसे बवंडर के हमले के बावजूद भी स्थिर बना हुआ था। दोनों पक्षों के बीच टकराव पहले ही अपने चरम पर था जब राक्षसों ने अचानक हमला कर दिया। टोम्बल माउंटेन पास ने पहले ही अपनी सबसे मजबूत जादुई रेजिमेंटों के साथ साथ जादूगर मंदिर के उच्च अधिकारियों से मदद मांगने के लिए इकाइयां भेज दी थीं, लेकिन उन्हें अपने मंत्र तैयार करने के लिए समय की आवश्यकता थी। जब तक किले में जादूगर कुछ समय तक टिके रह सकते थे, राक्षसों का आश्चर्यजनक हमला बिना किसी उपलब्धि के समाप्त हो जाएगा। आठ काली चमके अचानक दिखाई दी, जो लंबे चापों का पता लगा रही थीं। वे आठ दानव देवस्त भो से संबंधित थे और भयानक गति से बवंडर की ओर बढ़े, जिससे नर्क का अवतरण हुआ। एक दयनीय चीख के साथ हेल्स डिसेंट ने तुरंत अपने चारों ओर घूम रहे बवंडर को विभाजित कर दिया और टोम्बल किले की ओर आगे बढ़ना जारी रखा। भले ही आठ दानव देवताओं ने हस्तक्षेप करना बंद कर दिया, स्टॉर्म कोर वास्तव में केवल थोड़े समय के लिए नर्क के वंश को रोक सकता था। लेकिन मार्बास अच्छी तरह जानता था कि वह उन्हें समय के लिए रुकने नहीं दे सकता। यदि मैच टेंपल की मैच रेजिमेंटों ने मौके का फायदा उठाया, भले ही हिल्स डिसेंट का हमला अंततः टोम्बल माउंटेन पास तक पहुँचने में कामयाब हो गया, तब भी विनाशकारी क्षति बहुत कम होगी। किले के सभी जादूगर आश्चर्यचकित थे। किला काली रिमझिम बारिश से ढका हुआ था। वे सभी जानते थे कि टोम्बल पर्वत दर्रे की दीवारें अनिवार्य रूप से गिर जाएँगी और वे सभी पहाड़ी दर्रे के साथ उसकी कब्र तक दफनाए गए सामान बन जाएँगे। निषिद्ध जादू करने से लेकर टोम्बल माउंटेन दर्रे पर उनके आगमन तक धीमी गति से चलने वाली यह प्रक्रिया वास्तव में केवल दस या इतने ही मिनट तक चली थी।
सभी को पहले से ही अपनी जान का डर सता रहा था। एक सुनहरी रोशनी अचानक बिना किसी शगुन के चमक उठी, मानो भोर की तरह अचानक आ गई हो। ध्यान से देखने पर पता चला कि वह सुनहरी रोशनी वास्तव में बहुरंगी थी और उसकी सुनहरी चमक के नीचे एक आकृति स्वयं आकाश में उठी थी, जो किले के ठीक बाहर हवा में मदरा रही थी और नर्क के अवतरण के मार्ग पर रुकी हुई थी। वहीं उनकी पीठ पर डेविड का एक सुनहरा सितारा बना हुआ था। उन्होंने दिव्यता का एहसास कराते हुए स्टारलाइट यूनिकॉर्न की सवारी की। एक सुनहरा मुखौटा और सुनहरा कवच पहने हुए उसने अपने स्टारलाइट यूनिकॉर्न के बगल में अत्यधिक पवित्रता की रोशनी की आभा छोड़ी, जिससे टोम्बल माउंटेन पास में न केवल प्रकाश आया, बल्कि आशा भी आई। उसके शरीर के चारों ओर बहुरंगी सुनहरी रोशनी बढ़ रही थी और स्टारलाइट यूनिकॉर्न किंग के चारों ओर सुनहरा आभामंडल उभर रहा था, जो बहुरंगी रोशनी के साथ रास्ते पार कर रहा था। स्टारलाइट यूनिकॉर्न पर सवार शूरवीर ने प्रार्थनापूर्ण इशारा किया, क्योंकि उसके मुंह से एक स्पष्ट मंत्र निकला। उसकी पीठ पर बहुरंगी चमक एक बड़ी मायावी महिला के आकार में सिमट गई, जो प्रार्थना मुद्रा में बैठी थी। अजीब बात है, वह शानदार हेल डिसेंट जादू उसके सामने आते ही अचानक रुक गया। उसकी भयानक धमकी के सामने स्वर्ण कवच पहने ये शूरवीर समुद्र में एक बूंद की तरह लग रहा था। लेकिन फिर भी इसने अप्रत्याशित रूप से हेल्स डिसेंट को रोक दिया, जिससे यह अपने लक्ष्य की सीमा के भीतर होने के बावजूद आगे बढ़ना जारी रखने में असमर्थ हो गया। टोम्बल पर्वत दर्रे के सभी जादूगर इस क्षण अवाक रह गए। वे स्पष्ट रूप से पहचान सकते थे कि यह सुनहरा कवच एक गोल्ड फाउंडेशन नाइट की पोशाक है। हालांकि इनमें से अधिकांश लोगों को इस बात का कोई अंदाजा नहीं था कि एक शूरवीर यहाँ कब आया था। इसके अलावा उन्हें इस अतुलनीय भयानक खतरे को रोकने में मदद मिली थी। क्या आठवें चरण का शूरवीर वास्तव में सभी इन्फिनो राक्षसों की तरह आठ महान दानव देवताओं के संयुक्त हाथों से पैदा हुए एक अति निषिद्ध जादू का सामना कर सकता है? यहाँ तक कि एक दिव्य शूरवीर भी आवश्यक रूप से इसे पूरा करने में सक्षम नहीं होगा। ठीक है, लॉन्ग हाओचेन निश्चित रूप से ऐसी उपलब्धि हासिल करने में असमर्थ था। भले ही वह पहले से ही नौवें चरण तक पहुंच गया हो, उसकी पूरी ताकत संभवतः एक निषिद्ध जादू की शक्ति को रोक नहीं सकती थी। भले ही इस वर्जित मंत्र को जादूगरों ने पहले ही कमजोर कर दिया हो। वह इसे रोकने की कोशिश नहीं कर रहा था, बल्कि ग्रेट स्टार डेमन गॉड वासागो भविष्यवाणी के समान एक प्रकार के विशेष मंत्र का उपयोग करके इसे नियंत्रित करने की कोशिश कर रहा था। प्रकाश के शुद्ध सार में हेल्स डिसेंट के कारण किसी भी चीज को कमजोर करने की थोड़ी सी भी संभावना नहीं थी। लेकिन कम से कम जब तक उनकी आध्यात्मिक ऊर्जा क्षीणता के करीब नहीं पहुंच जाती, तब तक ये वर्जित मंत्र जरा भी आगे नहीं बढ़ पाएगा। प्रकाश की प्रार्थना। ये जादू पहले से ही प्रकाश तत्व की त्रिज्या को पार कर चुका था और इसे पवित्र प्रकाश मंत्र कहा जा सकता था। भले ही पवित्र प्रकाश मंत्रों का उपयोग करने का अनुभव मंदिर के पुजारी का था, न कि शूरवीरों का। यह मंत्र भी गुफा से आया था। वहां लॉन्ग हाओचेन ने गार्डियन नाइट्स के अधिकांश कौशल सीखे, जबकि प्रकाश की प्रार्थनाओं को इसकी सबसे बड़ी गहराई में उकेरा गया।
था। किसी व्यक्ति का सामना करने वाले शत्रु के आधार पर इसका उपयोग वास्तव में बहुत भिन्न होगा। इसका उपयोग सुरक्षा के लिए प्रार्थना के रूप में किया जाता था। जिस पूर्वज ने इस मंत्र को शूरवीर के मंदिर में छोड़ा था, उसने इसे इस प्रकार समझाया, प्रकाश की प्रार्थनाएँ ईश्वर की इच्छा है, ठीक ईश्वर के निषिद्ध फल की तरह। एक इंसान की ताकत संभवतः कभी भी इस क्षमता को नियंत्रित नहीं कर सकती है, लेकिन कुछ कीमत पर इसका उपयोग समय खरीदने के लिए किया जा सकता है। अपने सबसे ईमानदार रवैये और अपने सबसे शुद्ध दिल से प्रार्थना करने से प्रकाश की प्रार्थनाएँ और अधिक शक्तिशाली हो जाएँगी। ये रोशनी का जादू पवित्र की उत्पत्ति उच्च स्तरीय परियों से हुई थी, इसलिए मंदिर का पुजारी भी इसका उपयोग करने में असमर्थ था। अनगिनत हजारों साल बीत जाने के बाद ये चमत्कारी पवित्र प्रकाश जादू आखिरकार लॉन्ग हाओचेन के हाथ से छूटकर फिर से प्रकट हुआ। जैसे ही हेल डिसेंट प्रकट हुआ, लॉन्ग हाओचेन की महान मानसिक शक्ति ने उसे बड़ी बेचैनी का एहसास कराया। इस बीच वह अपने मन में प्रकाश की प्रार्थना का मंत्र पढ़ रहा था। ये सहज रूप से तुरंत लिया गया निर्णय था। लॉन्ग हाओचेन ने उसकी भावनाओं का पालन करने में संकोच नहीं किया और इस प्रकार उसने इस मंत्र का जाप करते समय तुरंत हान यू से मदद मांगी। वस्तुतः आपकी पसंद सटीक थी। उनके अलावा कोई भी इस पवित्र प्रकाश जादू का उपयोग करने के लिए अधिक उपयुक्त नहीं था। होली लाइट रेन के उपयोग की तुलना में लॉन्ग हाओचेन की खपत बहुत कम थी। वास्तव में संपूर्ण पवित्र मंत्र को एक चैनल के प्रवाह की स्थापना के रूप में वर्णित किया जा सकता है। इसे तब तक बनाए रखा जा सकता था जब तक जादू पूरा हो गया था। हॉन यू जो आध्यात्मिक ऊर्जा लांग हाओचेन में डाल रहा था और उसके प्रकाश आध्यात्मिक स्टोव के आशीर्वाद ने उसे सोने के पिघले हुए कवच के समर्थन के साथ साथ एक जबरदस्त रिकवरी दी। जब तक लांग हाओचेन ने अपना जादू पूरा कर लिया था, उसके आध्यात्मिक का एक अच्छा हिस्सा ऊर्जा बची थी। ठीक है, किंड्रेड ऑफ लाइट के अलावा और कौन पवित्र प्रकाश जादू का उपयोग करने के लिए अधिक योग्य था? प्रकाश की प्रार्थनाएँ सूर्य चंद्रमा दिव्य घोंघा शील्ड के माध्यम से सक्रिय हो गईं, जिसके कारण वह बहुरंगी सुनहरी रोशनी दृश्य में आई। लॉन्ग हाओ चेन उस शक्ति को गहराई से महसूस कर सकता था जो नर्क के वंश में एक अति निषिद्ध मंत्र के रूप में थी, और वह समझ गया था कि अपनी ताकत के साथ प्रकाश की प्रार्थनाओं के पूर्ण उपयोग से भी इसे रोकने का कोई रास्ता नहीं था। यही कारण है कि उसने मंत्र उधार लिया था। दिव्य घोंघा ढाल की ताकत। एक दिव्य उपकरण के रूप में अपनी नवीनतम सक्रियता के माध्यम से लॉन्ग हाओ चेन ने महसूस किया कि दिव्य घोंघा शील्ड के साथ उनके सामंजस्य का स्तर और भी अधिक बढ़ गया है, जिससे उन्हें एक दिव्य उपकरण के रूप में अपनी शक्ति को सक्रिय करने के कुछ रहस्य को समझने की अनुमति मिली। उनकी वर्तमान साधना के साथ दिव्य घोंघा ढाल की ताकत को सक्रिय करने के लिए निश्चित स्तर के मंत्र की उत्तेजना आवश्यक थी। और वास्तव में उन्होंने ऐसा एक बार फिर किया। अध्याय 555 हवा का देवता भाग दो। प्रकाश की प्रार्थनाओं ने नर्क के अवतरण को वैसे ही सील कर दिया।
एक मन सुनहरी रोशनी हवा में भयानक अंधेरे को रोक रही थी। जुआन युवान यान खाली चला गया और टैन वान भी। वे स्पष्ट रूप से उस व्यक्ति की पहचान से अवगत थे जिसने राक्षसों के हमले को रोका था। कुछ समय पहले उन्होंने उसे किले से चले जाने के लिए कहा था। कुछ समय पहले टैन वान ने उसके खिलाफ एक चुनौती भी जारी की थी। उस सटीक क्षण में टैन वान की भावनाएँ अवर्णनीय हो गईं, लेकिन अधिक आश्चर्य से भर गईं। लगभग तीन हज़ार जादूगर इस भयानक निषिद्ध जादू को रोकने में विफल रहे और फिर भी एक व्यक्ति ने ये सब अपने आप से प्रबंधित किया। टैन वान का मानना था कि लॉन्ग हाओचेन निश्चित रूप से चालों का उपयोग कर रहा था और यह स्थिति लंबे समय तक नहीं रहेगी। लेकिन इस तरह के चरम हमले के सामने खड़े होने का साहस पहले से ही कुछ ऐसा था जिसे कोई भी सामान्य व्यक्ति प्रदर्शित नहीं कर सकता था। टैन वान और जुआन युवान यान में शर्म की भावनाएँ प्रकट हुई। वे खुद को उनकी जगह पर रखने की कोशिश कर रहे थे, क्या वाकई मैंने ऐसे व्यक्ति को चुनौती देने की हिम्मत की? और टेन वान का आश्चर्य सबसे बड़ा था, क्योंकि उन्होंने व्यक्तिगत रूप से इस gold foundation knight knight temple के होली नाइट्स के बेहद युवा प्रोविजनल लीडर की उपस्थिति देखी थी। टेन वान को वह समय दृढ़ता से याद है जब वह अपने शिक्षक से मिली थी और उससे पूछा था, क्या वह वास्तव में उतना ही युवा है जितना वह दिखता है? ली झेंगजी ने केवल स्वीकारोक्ति में नीचे देखा, उस पल तान वान को असीमित रूप से चकित कर दिया। खुद से भी छोटी दिखने वाली एक शूरवीर वास्तव में आठवीं सीढ़ी पर पहुँच चुकी थी। और वह लिन शिन के दानव शिकार दस्ते का कप्तान है और इसके अलावा नाइट टेंपल के पवित्र शूरवीरों का अस्थायी नेता है। क्या सचमुच उसे और उसे अलग करने वाली इतनी बड़ी दूरी हो सकती है? अब लॉन्ग हाओचेन टेन वान को उन दोनों के बीच अंतर साबित करने के लिए अपनी ताकत का इस्तेमाल कर रहा था। हमले जारी रखें, हर कोई इंतजार क्यों कर रहा है? लिन शिन की आवाज उसकी आध्यात्मिक ऊर्जा से बढ़ गई थी, जिसने पूरे टोम्बल माउंटेन दर्रे को घेर लिया था। उसकी पुकार से जादूगर जाग गए और पूरे किले में मंत्रोच्चार होने लगा। दो आकृतियाँ एक साथ टोम्बल पर्वत दर्रे के ऊपर से उड़कर सीधे लॉन्ग हाओचेन की ओर जा रही थीं। वे हाओचेन के बाईं और दाईं ओर रुके। यह एक अजीब बात थी कि प्रकाश की प्रार्थनाओं की कैद के कारण नर्क के वंश की आभा भी दब गई, जिससे किले के सभी जादूगर इसके प्रभाव से मुक्त हो गए। जो दो लोग उड़े हुए थे कयर और लिन शिन। डेथ गॉड्स कित पहले से ही कयर के हाथ में था, जबकि वह धुंध के एक विचित्र भूरे लबादे में ढकी हुई थी। उसका शरीर हत्या के इरादे से रहित था, लेकिन उसने लॉन्ग हाओचेन के विपरीत हेल डिसेंट को उदासीनता से देखा। यदि लॉन्ग हाओचेन की प्रकाश की प्रार्थनाएँ जारी नहीं रह सकी, तो वह उस शक्तिशाली अंधेरे मौलिक निषिद्ध जादू का सामना करने में उसकी जगह लेंगी। लिन शिन ने दूसरी तरफ पकड़ बना रखी थी, जो कयर की बिजली भंडारण स्थिति से बिल्कुल अलग थी।
लॉन्ग हाओचेन के पास पहुँचने के तुरंत बाद ये रुक गया और जेट ब्लैक स्पेल की ओर एक पाठ्यपुस्तक की तुलना में और भी शानदार निष्पादन के साथ एक अग्नि तत्व हमला शुरू कर दिया। फायर क्रिस्टल स्टाफ को आगे की ओर इशारा किया गया था और एक विशाल विस्फोटक फायरबॉल ने हिल्स डिसेंट पर सीधे बमबारी की। लिन शिन को अच्छी तरह से याद है कि लॉन्ग हाओचेन ने निषिद्ध मंत्र का विरोध करने के लिए खुद को खड़ा करने से पहले उसे एक बात कही थी, हमला। लिन शिन और लॉन्ग हाओचेन के बीच मौन समझ के साथ, लिन शिन ने दुश्मन के हमले को सीमित करते ही तुरंत उसके इरादे को समझ लिया। लॉन्ग हाओचेन केवल विरोध कर सकता था और हमले को नष्ट नहीं कर सकता था। लेकिन वह टोम्बल माउंटेन पास के लिए कुछ समय खरीद सकते थे, जिसके भीतर उन्हें हेल्स डिसेंट की शक्ति को कमज़ोर करने या खत्म करने की पूरी कोशिश करनी होगी। पहला नीले रंग का विस्फोटक आग का गोला दागे जाने के ठीक बाद दूसरा लिन शिन के हाथ में दिखाई दिया। पाँचवें चरण के आक्रामक जादू विस्फोटक फायरबॉल का तात्कालिक प्रभाव किसी जादुई उपकरण में भंडारण के कारण हो सकता है, लेकिन दूसरे और तीसरे के बारे में क्या? इस पल में लिन शिन के हाथ में फायर क्रिस्टल स्टाफ तेज़ी से फायर मोड में चला गया और विशाल रंगीन आग के गोले दागे। नर्क के अवतरण की ओर एक के बाद एक नीला। गिरने वाले प्रत्येक आग के गोले ने एक बड़ा विस्फोट किया और नीली लपटें अपनी ओर ले आईं। हालाँकि परिणाम स्पष्ट नहीं थे, लेकिन दृष्टि रखने वाला कोई भी व्यक्ति बता सकता है कि लिन शिन के हमलों की श्रृंखला ने उन स्थानों पर कुछ धंसा हुआ क्षेत्र बना दिया है जहाँ वे टकराए थे। दूसरे शब्दों में, उसके हमले प्रभावी थे, लेकिन यह मत भूलो कि वह सिर्फ़ खुद पर हमला करने वाला व्यक्ति है। हॉट ऑफ़ फायर की लपटों की विनाशकारी शक्ति देखी जा सकती है। जैसे ही लिन शिन अपने अठारहवें विस्फोटक फायर बॉल को फायर करना समाप्त कर रही थी, उसके फायर क्रिस्टल स्टाफ के शीर्ष पर एक विशाल नीली खोपड़ी दिखाई दी, जो उसके लगातार उन्नीसवें हमले का रूप ले रही थी। समायोजन के केवल एक सेकंड के बाद, लिन शिन की पीठ से ड्रैगन के आकार की नीली लपटें फैल गईं। ये wings of the fire dragon नामक उपकरण का प्रसिद्ध टुकड़ा था। आध्यात्मिक एकाग्रता और गति को 100 प्रतिशत बढ़ाकर अतिरिक्त क्षमता फायर ड्रैगन डिफेंस लेकर। वर्तमान लिन शिन को इसकी रक्षा के लिए नहीं बल्कि आध्यात्मिक ऊर्जा के संग्रह में तेज़ी लाने के लिए इसकी आवश्यकता थी। जैसे ही फायर कर्स तकनीक को क्रियान्वित किया गया, उसने फायर ड्रैगन विंग्स को फहराया और एक बार फिर से विस्फोटित फायरबॉल को मार गिराया, उनमें से अठारह की एक और श्रृंखला। उनके कार्य की शुरुआत से लेकर उनके 36 विस्फोटक फायरबॉल के पूरा होने तक कुल मिलाकर एक मिनट से भी कम समय बीत चुका था। अभी लिन शिन अपने स्तर पर प्रदर्शन कर रही थी। यह आक्रामक शक्ति और आक्रामक गति आवश्यक रूप से आठवें चरण के जादूगर से मेल नहीं खाएगी। और इसके अलावा ये हॉट ऑफ़ फायर की शक्ति की गिनती नहीं कर रहा था। इनमें से अधिकांश विस्फोटक आग के गोले एक ही क्षेत्र में बमबारी कर रहे थे।
उनके 36 विस्फोटक फायरबॉल के अंत में लिन शिन के ऊपर एक शानदार फीनिक्स रोना सुना गया था और एक विशाल ब्लू फायर फीनिक्स आकाश में चमक रहा था, जो अपनी शानदार नीली आग के साथ सीधे उस शैतान के चित्र से टकरा रहा था। उस हिंसक बमबारी ने शैतान के चित्र के विरुद्ध हिंसक लहरों की एक श्रृंखला उत्पन्न की। तभी लिन शिन के हमलों का सिलसिला खत्म हुआ। सबसे शानदार मंत्र आवश्यक रूप से सबसे प्रभावी नहीं थे, लेकिन लिन शिन के हमलों के फोकस ने स्पष्ट रूप से उसे आदर्श दक्षता प्रदान की। अंत में, जैसे ही blue fire phoenix spiritual stove ने अपना हमला शुरू किया, उसने कुछ गोलियाँ अपने मुँह में छोड़ दी। भूलने की बात नहीं है, वह एक कीमियागर भी है, जो युद्ध के मैदान पर टिके रहने की उसकी क्षमता और उसकी विस्फोटक शक्ति को उसी श्रेणी के जादूगरों से परे बनाता है। लिन शिन स्वाभाविक रूप से हमले शुरू करने वाला एकमात्र व्यक्ति नहीं था। हताश संकट में किले के सभी जादूगरों ने अपनी सबसे मज़बूत जादुई क्षमताओं का उपयोग किया। वे हर तरफ़ से हमला कर रहे थे, उसकी शक्ति को नियंत्रित कर रहे थे और यहाँ तक कि लॉन्ग हाओचेन के तीन लोगों के समूह को घायल करने से बचने के लिए हिल्स डिसेंट की पीठ तक पहुँचने के लिए उसे घुमा भी रहे थे। सबसे मज़बूत जादूगरों ने लिन शिन की तरह लॉन्ग हाओचेन की ओर उड़ान भरी, ताकि निकट सीमा में एक पूर्ण आक्रामक जादुई शक्ति लॉन्च की जा सके। दूर, राक्षसी दानव भगवान मारबास स्तब्ध खड़ा था, उसे अपनी आँखों पर विश्वास करने की हिम्मत नहीं हो रही थी। जैसे ही प्रकाश की प्रार्थना की गई, उसने पाया कि हेल्स डिसेंट को उससे जोड़ने वाला कनेक्शन क्षतिग्रस्त हो गया था। यहाँ तक कि उसके समान साधना स्तर वाले व्यक्ति के लिए भी उसे सामना करना पड़ता है। ये शक्तिशाली अति निषिद्ध मंत्र दानव देव सम्राट के पूर्ण बल के हमले का सामना करने के बराबर था। उसे विश्वास नहीं हो रहा था कि जादूगर मंदिर वास्तव में इतने कम समय में इस अति निषिद्ध जादू को सील करने की क्षमता रखता है। वह ये भी जानता था कि यह सील संभवतः बहुत लंबे समय तक नहीं टिक सकती, लेकिन विजार्ड टेंपल के जादूगरों ने प्रतिक्रिया करने के लिए बेहद तेज गति से अपनी पूरी ताकत से हमला किया। ऐसी स्थिति में सील समाप्त होने के बाद कोई भी शायद ही बता सकता है कि हेल्स डिसेंट में अभी भी कितनी आक्रामक शक्ति होगी। रैंकिंग में पाँचवें दानव देवता के रूप में अस्तित्व में शीर्ष पाँच दानव देवताओं में से एक मारबास ने स्वाभाविक रूप से भी जल्दी से प्रबंधन किया था। टोम्बल पर्वत दर्रे की ओर अपना दाहिना हाथ लहराते हुए उसने धीमी और जोरदार चीख लगाई, हमला करो। राक्षसी राक्षस राक्षसी सेनाओं का केंद्र थे, लेकिन वे अपनी सेनाओं का पूर्ण बहुमत नहीं थे। मारबास के आदेश के बाद राक्षसों की सेनाएँ तुरंत बड़ी लहरों में टोम्बल पर्वत दर्रे की ओर बढ़ी। नर्क के वंश की शक्ति टल गई, लेकिन टोम्बल पर्वत दर्रे पर मौजूद जादूगर भी व्यस्त थे। इस बीच लॉन्ग हाओचेन ने खुद को अपनी सीमा के करीब पाया। हालाँकि सील बनाने के लिए प्रकाश की प्रार्थनाएँ अधिकतर दैवीय शक्ति उधार ले रही थीं, लेकिन इसे बनाए रखने के लिए भारी मात्रा में आध्यात्मिक ऊर्जा की भी आवश्यकता थी। लॉन्ग हाओचेन दिव्य घोंघा शील्ड के माध्यम से अपनी दक्षता बढ़ा सकते थे, लेकिन उनकी आध्यात्मिक ऊर्जा की खपत की गति अभी भी भारी थी। अभी अभी इससे निकलने वाली बहुरंगी सुनहरी रोशनी ने स्पष्ट रूप से अस्थिर स्थिति ग्रहण कर ली है, और यह किसी भी क्षण ढह सकती है।
कईयर ने अपने दोनों हाथों में डेड गॉड्स कित को पकड़ रखा था, अवचेतन रूप से उसे हल्के से पकड़ रही थी। यदि लॉन्ग हाओचेन की प्रकाश प्रार्थनाएँ समाप्त हो जाएँ, तो वे ही बोझ उठाने वाले होंगे और इस निषिद्ध मंत्र का लक्ष्य बन जाएँगे। कईयर को पता था कि इस समय उसे लॉन्ग हाओचेन को खरीदने के लिए कुछ समय के लिए संघर्ष करना होगा, ताकि उसे लिन शिन और खुद को टॉवर ऑफ इटर्निटी तक ले जाने का समय मिल सके। ठीक इस महत्वपूर्ण बिंदु पर टोम्बल पर्वत दर्रे से अचानक प्रकाश की छह गेंदें दागी गईं। प्रकाश की ये छह गेंदें दस मीटर व्यास तक पहुँच गईं, जिससे एक बड़ा संपूर्ण भाग बन गया। उनके तीव्र अवतरण के बाद उनमें से लाल, नीली, हरी, पीली, सुनहरी और काली लपटें निकली, जिससे वे आपस में जुड़ते हुए आकाश में डेविड के एक तारे का आकार बनाते हुए नर्क के अवतरण के ठीक अंदर उतरे। फिर एक छह रंग का आवरण ऊपर उठ गया, जिससे अति निषिद्ध जादू बहुत कमजोर हो गया। सुनहरी रोशनी फीकी पड़ गई और लॉन्ग हाओचेन ने एक भरी हुई कराह निकाली, जिससे प्रकाश की प्रार्थना समाप्त हो गई। तब स्टार किंग ने हाओचेन को गिरने से बचाने के लिए अपनी आध्यात्मिक ऊर्जा का उपयोग करके उसके रुख को स्थिर करने में मदद की। प्रे ऑफ लाइट सील के खो जाने के कारण नर्क के अवतरण निषिद्ध मंत्र की शक्ति को अचानक छह रंग की बाधा से मुक्त होने के लिए संघर्ष करना पड़ा, जबकि संबंधित इकाई हिंसक रूप से कांपने लगी। वर्तमान क्षण में प्रकाश की उन छह गेंदों के अंदर की स्थिति स्पष्ट रूप से दिखाई दे रही थी। प्रत्येक में छह जादूगर थे, जो कुल मिलाकर छत्तीस थे। लोग, प्रत्येक गेंद एक जादूगर के नेतृत्व में थी। यह एक शक्तिशाली मुहर थी जिसे छुड़ाने के लिए उन्होंने हाथ मिलाया। यदि नर्क का अवतरण निषिद्ध मंत्र अपने चरम पर था, तो जरूरी नहीं कि उन्होंने इसे सील कर दिया हो, लेकिन कटौती की अंतिम श्रृंखला के बाद इन छह नौवें चरण के जादूगर देवताओं और छत्तीस आठवें चरण के जादुई संत ट्यूटर्स ने अस्थायी रूप से सील करने के लिए हाथ मिलाया। वर्जित मंत्र, अध्याय पाँच सौ छप्पन, हवा का देवता भाग तीन। मैजिक ट्यूटर रेजिमेंट आखिरकार आ गई और उसने लॉन्ग हाओचेन की जिम्मेदारी संभालते हुए अपना कार्यकाल पूरा कर लिया। इस बीच टोम्बल माउंटेन दर्रे के भीतर से आकाश में एक विशाल हरे रंग की चमक दिखाई दी, जो धीरे धीरे नीचे गिरने से पहले ऊंचाई पर पहुंच गई। हरे रंग की आकृति को 100 मीटर से अधिक तक फैला हुआ देखकर कमजोर लॉन्ग हाओचेन को बहुत आश्चर्य हुआ। वह हरी आकृति मानव जैसी लग रही थी और वास्तव में जादूगर मंदिर के नेता पवन तत्व जादूगर ली झेंगजी का एक लंबा संस्करण था। फिलहाल ली झेंगजी अपने छोटे और मोटे शरीर के बावजूद बेहद प्रभावशाली दिख रहे थे। हरे रंग का कवच पहने हुए उसके हाथों में एक बड़ा युद्ध ब्लेड था। हरी रोशनी उसके पूरे शरीर पर घूम रही थी और तेज आंधी उसके शरीर के चारों ओर उठती रही। हर हमले के साथ उसके शरीर से निकलने वाली हरी रोशनी भी तेज होती गई। दरअसल ली झेंगजी लॉन्ग हाओचेन के प्रकट होने से बहुत पहले ही इस क्षेत्र में पहुंच गए थे। यहां तक कि उनके साधना स्तर के साथ हेल्स डिसेंट सुपर फॉरबिडन मंत्र एक अत्यंत कांटेदार समस्या थी। पहुंचने के बाद भी उसे समय की आवश्यकता थी, उसके लिए अपनी सबसे शक्तिशाली क्षमता का तुरंत पूर्ण उपयोग करना स्पष्ट रूप से असंभव था।
जैसे ही वह जाने की तैयारी कर रहा था, लॉन्ग हाओचेन ने युद्ध के मैदान में अपना अचानक प्रदर्शन किया और नर्क के अवतरण को सील कर दिया। हालाँकि यह स्थिति को पूरी तरह से बदलने के लिए पर्याप्त नहीं था, ली झेंगजी को बस यही चाहिए था, बस पर्याप्त समय दिया जाए। लॉन्ग हाओचेन को अपनी सीमा के करीब देखकर अंततः तैयार ली झेंगजी ने दाना रेजिमेंट के साथ मिलकर अपनी चाल चली। हरे रंग की बड़ी आकृति चतुराई से विक्षेपित हो गई और बहुरंगी तात्विक सील पर सीधे पहुँच गई। लंबे ब्लेड को घुमाते हुए उसने तुरंत भयानक नर्क अवतरण निषिद्ध मंत्र पर प्रहार किया। एक विचित्र दृश्य सामने आया। कोई देख सकता था कि जैसे ही ब्लेड कट रहा था, आकाश की सारी हवा गायब हो गई थी। अगले ही पल में नर्क वंश का हिस्सा जेट काली आध्यात्मिक ऊर्जा के पतले टुकड़ों में कट गया। इससे भी अधिक चमत्कारी बात यह है कि हेल डिसेंट नीले हरे रंग की चमक में डूबा हुआ था। ली झेंगजी इन काली धारियों को दूर के राक्षसों की ओर वापस भेजने के लिए पवन देवता के अवतार का उपयोग कर रहे थे, जो राक्षस सेना के ठीक सामने थे। सबसे पहले एक भयानक तूफान आया जिसने अपने रास्ते में आने वाली हर चीज को काट दिया, फिर हेल्स डिसेंट की शक्ति जारी हुई। कोई स्पष्ट रूप से देख सकता था कि लगभग एक हजार मीटर की दूरी तक और उन पतले काले टुकड़ों के आसपास जमीन दस मीटर गहराई तक धंसी हुई थी। भले ही वे अंधेरे गुण वाले थे, इस दायरे के सभी राक्षस पूरी तरह से नष्ट हो गए थे। ली झेंगजी का प्रदर्शन अभी शुरू ही हुआ था। अपने हाथ में ब्लेड बढ़ाते हुए उसने हेल्स डिसेंट से पहले तेजी से वार किया और कटे हुए हिस्सों को राक्षसों की सेना की ओर फेंक का दो। बस कुछ ही प्रहारों ने पहले ही दानव मोहरा को पूरी तरह से दबा दिया था। ये सच्ची शक्ति का प्रदर्शन था। इस दृश्य को देखकर लॉन्ग हाओ चेन आश्चर्य और स्तब्ध होने के अलावा कुछ नहीं कर सका। वह ये देखने में पूरी तरह से असमर्थ था कि ली झेंगजी ने इसे कैसे प्रबंधित किया। जादूगर होते हुए भी वह देवता के रूप में अवतरित हुआ और अपनी युद्ध शक्ति का पूर्ण प्रदर्शन कर रहा था। मात्र शक्तिशाली शब्द इस क्षमता का वर्णन करने के लिए पहले से ही अपर्याप्त था। उनके प्रकट होते ही पूरी स्थिति पलट गई और हार जीत में बदल गई। यहाँ तक कि उन्होंने अपने फायदे के लिए सुपर वर्जित मंत्र हिल्स डिसेंट का भी इस्तेमाल किया, जो वास्तव में छह महान मंदिरों के बीच नंबर एक पावर हाउस की अपील का हकदार था। मैजिक ट्यूटर रेजिमेंट केवल उन छत्तीस जादूगरों से नहीं बनी थी। कई दर्जन से अधिक लोग एक के बाद एक किले में उतरे, क्योंकि जादूगर दस्तों ने आराम किया, पुनर्गठित किया और किसी भी क्षण लड़ाई जारी रखने के लिए तैयार रहने के लिए आध्यात्मिक ऊर्जा प्राप्त की। इस बिंदु पर राक्षसों के आश्चर्यजनक हमले को पहले ही बेअसर कर दिया गया था और ली झेंगजी के हमलों की श्रृंखला ने पहले ही लगभग दस हजार राक्षसों का सफाया कर दिया था। राक्षसी दानव भगवान मारबास अंततः कुछ और नहीं ले सका और उसने अपनी चाल चली। पहले उसकी भारी खपत के बावजूद वह असहाय होकर यह नहीं देख सकता था कि ली झेंगजी अपने अधीनस्थों का कत्लेआम कर रहा था। आठ दानव देवताओं की आकृतियां टिमटिमाती रहीं, ऊंचाई पर उठती रहीं और ली झेंगजी द्वारा छोड़ी गई हेल डिसेंट आध्यात्मिक ऊर्जा के टुकड़ों को रोकने में अपनी पूरी ताकत लगा दी।
एक पल के लिए आकाश में आध्यात्मिक ऊर्जा का उतार चढ़ाव बहुत बढ़ गया, कई रंगों के साथ बिखर गया। ली झेंगजी एक पवन देवता बन गए थे, जिन्होंने अकेले ही आठ दुश्मनों का सामना किया था और उन्हें कोई नुकसान नहीं हुआ था। हालाँकि यह आठ महान दानव देवताओं की कमज़ोर स्थिति से संबंधित था, इसे प्राप्त करना इस पवन उपयोगकर्ता की ताकत को दर्शाता है। लॉन्ग हाओचेन का समूह टोम्बल माउंटेन पास पर आध्यात्मिक ऊर्जा प्राप्त कर रहा था। लॉन्ग हाओचेन की निगाहें ली झेंगजी से कभी नहीं हटी। इस स्तर के पावर हाउस की लड़ाई देखने में सक्षम होना वास्तव में उसके लिए बहुत बड़ी मदद थी। और अपनी शक्तिशाली मानसिक शक्ति और आध्यात्मिक ऊर्जा तरंगों पर ध्यान केंद्रित करने वाली महान धारणा पर भरोसा करते हुए लॉन्ग हाओचेन ने धीरे धीरे ली झेंगजी की वास्तविक युद्ध विधियों को समझ लिया। ये वास्तव में ली झेंगजी के शरीर को केंद्र के रूप में उपयोग करने वाला एक जादू होना चाहिए। भगवान द्वारा चुने जाने के कारण लॉन्ग हाओचेन को यह एहसास हो गया था कि ली झेंगजी वास्तव में पवन देवता की शक्ति उधार ले रहे थे। अकेले प्रकाश की देवी की शक्ति पर लॉन्ग हाओचेन की निर्भरता भगवान द्वारा चुने गए उनकी पहचान के कारण थी, लेकिन ली झेंगजी की पवन देवता की शक्ति पर निर्भरता उनकी महान शक्ति और भगवान के प्रति आत्मीयता के कारण थी। पवन तत्व। लॉन्ग हाओचेन ने रूढ़िवादी अनुमान लगाया कि ली झेंगजी की आंतरिक आध्यात्मिक ऊर्जा तीन सौ शून्य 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 इकाइयों से अधिक थी और उसके हाथों में कम से कम एक दिव्य उपकरण होना चाहिए। लड़ाई अधिक समय तक नहीं चली। राक्षस देवता सभी स्वार्थी प्राणी थे और ली झेंगजी की महान शक्ति को महसूस करते हुए मार्बास उसके खिलाफ मौत तक लड़ने के लिए तैयार नहीं था। जबकि आठ महान देवता राक्षस ली झेंगजी के हमलों का विरोध कर रहे थे, वापसी का आदेश पहले ही प्रसारित किया जा चुका था। इस जल्दबाजी से तुरंत वापसी से उनका मनोबल गिर गया। ली झेंगजी द्वारा लगातार काटे जाने के कारण हेल डिसेंट सुपर फॉरबिडन मंत्र धीरे धीरे कम होता गया, इस प्रकार सील के खिलाफ उसकी ताकत कम हो गई। अंत में हेल्स डिसेंट धुएँ में उड़ गया क्योंकि इसे छह रंगों की संरचना में निचोड़ा गया था। इसने हमले और बचाव की इस लड़ाई के पूरा होने का संकेत दिया। ली झेंगजी ने पीछे हटने वाले राक्षसों का पीछा करना जारी नहीं रखा। अपनी तलवार को क्षैतिज रूप से पकड़े हुए उसने दूर तक देखा जब राक्षस देवता स्वर्ग की ओर मुस्कुराहट दिखाते हुए चले गए। टोम्बल पर्वत दर्रा पहले से ही आनंद का सागर बन गया है। ये लड़ाई खतरनाक जरूर थी, लेकिन इसका अंत जरूर अद्भुत था। टोम्बल माउंटेन पास में एक भी हताहत नहीं हुआ, लेकिन दुश्मन को गंभीर क्षति हुई। कम से कम फिलहाल वे दूसरा हमला करने की हिम्मत नहीं करेंगे। हेल्स डिसेंट के विनाश के समय लॉन्ग हाओ चेन ने अपने साथियों को किले से बाहर निकाला। अपना कर्तव्य पूरा करके वह चला गया। अब और रुकना निरर्थक होगा, और इसके अलावा वह टेन वान और जुआन युवान यान से मिलना नहीं चाहता था। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि प्रतिपक्षी में कितना अपराध बोध, शर्मिंदगी या दृढ़ता थी, वह उनका सामना करने को तैयार नहीं था। लॉन्ग हाओचेन के प्रस्थान के क्षण में आकाश में पवन देवता धीरे धीरे घूमे और उनकी प्रस्थान आकृतियों की ओर देखा, जैसे उनके मुंह के कोनों पर एक पतली मुस्कान आ गई।
तीन दिन बाद, जिना, बस हमारे साथ आओ। इसे मेरी ओर से एक निवेदन के रूप में लें, ठीक है। क्या मुझे तुम्हें यहाँ छोड़ देना चाहिए? लिन शिन एक उत्तेजित बिल्ली की तरह चिंतित थी, जो कमरे में ली शिन के चारों ओर घूम रही थी। ली शिन ने उसे चकित होकर देखा, तुम, क्या आप संकल्प की उस कमी को ठीक करेंगे? उनके शब्द वैसे ही थे, लेकिन उनकी अभिव्यक्ति गर्मजोशी से भरी हुई थी। हम सभी दानव शिकारी हैं। जैसे आपकी अपनी टीम है, वैसे ही मेरी भी अपनी है। मैं अपने साथियों को कैसे त्याग सकता हूँ? इसके अलावा, मेरी ताकत पहले से ही हाओचेन और आपकी बराबरी करने में असमर्थ है। रास्ते में मैं केवल तुम्हारे लिए बोझ बन सकता हूँ। मैंने ल्यूक्शी के साथ पहले ही चर्चा कर ली है और हमने फिलहाल टोम्बल माउंटेन पास में रुकने का फैसला किया है। ये जगह अब तक काफी सुरक्षित है। आप एक पुरुष हैं और चौंसठवें commander grade demon hunt squad का हिस्सा हैं। हमारे सामने अभी भी काफी समय है। या क्या तुम सच में मेरी खातिर पीछे रहना चाहते हो? हम राक्षसों के हत्यारे हैं और जिस दिन से हमने ये रास्ता अपनाया है, हमारा जीवन अब केवल हमारा नहीं रह गया है। क्या ऐसा हो सकता है कि तुम सचमुच इसे नहीं समझते हो? लिन शिन चुप थी। वह पहले से ही करीब एक घंटे से ली शिन को समझाने की कोशिश कर रहा था। तीन दिन पहले हुई लड़ाई के बाद टोम्बल पर्वत दर्रे की स्थिति काफी स्थिर थी और राक्षसों के पास इस किले को तोड़ने का लगभग कोई मौका नहीं था। इसके अलावा जादूगर मंदिर और नाइट मंदिर के बीच संबंध के कारण लॉन्ग हाओचेन और उनके साथियों ने अपने अन्य साथियों से जुड़ने के लिए दक्षिण की ओर जाना जारी रखने का फैसला किया। लिन शिन को स्वाभाविक रूप से इस स्थिति को संभालना मुश्किल लग रहा था। चूंकि उसकी और ली शिन की भावनाएं बहुत बढ़ गई थीं, तो वह उससे अलग होने को कैसे तैयार हो सकता था। हालांकि वह जानता था कि ली शिन सही था, फिर भी उसे यह मुश्किल लगा। मुझे इसे अंदर स्वीकार करना है। ली शिन उठ गया और लिन शिन के सामने खड़ा हो गया, उसकी ओर झुक गया और उसकी कमर के करीब आ गया। बेवकूफ, वह अकेली चिंतित होनी चाहिए। क्योंकि आप लगातार मजबूत होते जाएंगे, आपको अधिक से अधिक चुनौतीपूर्ण मिशनों का भी सामना करना पड़ेगा। मुझसे अच्छे से जीने का वादा करो। क्या आप हमेशा से ऐसा नहीं करना चाहते थे? आज मैं खुद को आपको सौंप सकता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप अधिक जिम्मेदारी हासिल कर सकते हैं और अच्छी देखभाल के साथ अपना बचाव कर सकते हैं। चाहे कितना भी समय लगे, मैं तुम्हारा इंतजार करूंगा। ली शिन की बात सुनकर लिन शिन गहराई से कांपने से खुद को नहीं रोक सकी। यदि यह सामान्य समय होता तो वह निश्चित रूप से भावनाओं में बह जाते, लेकिन चूंकि उनका ब्रेकअप होने वाला था, तो वह कैसे खुश रह सकता था। नहीं, जिना, मैं आपसे औपचारिक रूप से शादी करना चाहता हूँ। मैं आपको बुरा महसूस नहीं होने दे सकता, खासकर ऐसे समय में। मैं तुमसे प्यार करता हूँ, जिना, और मैं वास्तव में तुम्हारी मदद नहीं कर सकता, लेकिन तुम्हें छोड़ सकता हूँ।
लिन शिन ने ली शिन को कसकर गले लगाया, उसके आकार और गर्मी को महसूस किया और अपने आँसू रोकने में असमर्थ हो गई। यदि चौसठवें commander great demon hunt squad के किसी व्यक्ति को भावनात्मक रूप से सबसे कमज़ोर के रूप में चुना गया था तो वह वही होगा। ली शिन अचानक लिन शिन से मुक्त हो गया और बहुत उग्रता से घोषणा की, आपका क्या मतलब है कि आप मुझे बुरा महसूस नहीं होने दे सकते? मुझे वह होना चाहिए जो आपको बुरा महसूस न होने दे। क्या आपको लगता है कि सिर्फ़ आपके ना कहने से कुछ नहीं होगा? आप एक जादूगर हैं और यह महिला एक सज्जन व्यक्ति है। यदि तुम्हें कोई समस्या है तो मुझे रोकने के लिए अपने जादू का प्रयोग करो। लिन शिन की अचंभित निगाहों के नीचे उसके शरीर को ली शिन ने बिस्तर पर खींच लिया। ये छठे चरण के शूरवीर और सातवें चरण के जादूगर के बीच की लड़ाई थी। इतनी करीब दूरी पर और एक छोटे से कमरे में कोई भी अच्छी तरह से कल्पना कर सकता है कि लड़ाई कौन जीतेगा। अध्याय पाँच सौ सत्तावन चुनौती। जिस तरह ली शिन ने लिन शिन को एक बड़ी शारीरिक लड़ाई के लिए मजबूर किया था, उसी समय लॉन्ग हाओचेन दो मेहमानों से मिल रहे थे। नमस्कार, पवित्र शूरवीरों के नेता। जैसे ही लॉन्ग हाओचेन ने दरवाज़ा खोला, बाहर मौजूद मेहमानों ने आदरपूर्वक उसे प्रणाम किया। प्रश्न में दो लोग टैन वान और जुआन युवान यान थे। टैन वान हमेशा की तरह दिख रहा था और जुआन युवान यान स्पष्ट रूप से काफ़ी असहज महसूस कर रहा था। अपना सिर थोड़ा नीचे करके उसने सीधे लॉन्ग हाओचेन की ओर देखने की हिम्मत नहीं की। लॉन्ग हाओचेन ने उन्हें आश्चर्य से देखा, वे दोनों। टैन वान में वह गर्व और शीतलता नहीं थी जो उनमें तब हुआ करती थी जब वे पहली बार मिले थे, और मुस्कुराते हुए पूछा, क्या आप हमें बातचीत के लिए आने दे सकते हैं? कृपया। लॉन्ग हाओचेन उन दोनों को अंदर आने देते हुए प्रवेश द्वार से पीछे हट गया। फ़िलहाल उसने अभी भी अपना सोना पिघला हुआ कवच पहना हुआ था। अपनी पहचान छिपाने के लिए यहाँ तक कि कमरे में अकेले खेती करते समय भी वह इसे आसानी से नहीं उतारता था। लेकिन सौभाग्य से ये कवच काफी आरामदायक था और उसे कभी भी असहज महसूस नहीं हुआ। पवित्र शूरवीरों के नेता, हम आपसे माफी मांगने आए हैं। हम उस वक्त इस मामले में गलत थे। इसके अलावा हम टोम्बल माउंटेन पास में आपकी उपस्थिति के लिए आपको धन्यवाद देना चाहते हैं। हम क्षमा चाहते हैं। जैसा कि उन्होंने कहा, टैन वान बहुत सम्मानपूर्वक लॉन्ग हाओचेन की ओर झुके। ये किसी जादूगर का अभिवादन नहीं था, बल्कि एक ईमानदार प्रणाम था जिसे एक ही पीढ़ी के दो लोगों के बीच अतिरंजित माना जा सकता है। किनारे पर रहते हुए जुआन युवान यान भी उसकी ओर झुक गया, लेकिन उसकी चाल और भी अधिक असंभावित लग रही थी। उस दिन की लड़ाई के बाद लॉन्ग हाओचेन ने एक बार जादूगर मंदिर के नेता ली झेंगजी द्वारा और अधिक को बुलाया गया था। उनके भाषण की सामग्री के बारे में कोई नहीं जानता था, लेकिन थोड़ी देर बाद विजार्ड टेंपल ने बारहवें गोल्डन नाइट के रूप में जाने जाने वाले पवित्र शूरवीरों के नेता की वीरता के बारे में एक सार्वजनिक घोषणा की और टेंपल की दोस्ती की गहरी अमर भावनाओं को व्यक्त किया।
जादूगर का ध्यान हमेशा उसकी ओर रहेगा। लॉन्ग हाओचेन ने फीकी मुस्कान दिखाई, उन दोनों को इस तरह का व्यवहार करने की ज़रूरत नहीं है। उन्होंने कुछ गलत नहीं किया। मैं केवल यह आशा करता हूँ कि अल्प भविष्य में जादूगर के मंदिर और शूरवीर के मंदिर के बीच संबंध में सुधार किया जा सकता है। उस वक्त मुझे आप दोनों के सहयोग की ज़रूरत पड़ सकती है। टैन वान ने इस पर कोई प्रतिक्रिया नहीं दी, बल्कि विषय बदलते हुए कहा, पवित्र शूरवीरों के नेता, जैसा मैंने सुना, क्या आपकी पार्टी जाने वाली है? लॉन्ग हाओचेन ने सिर हिलाया, टुम्बल माउंटेन पास पहले से ही हमला करने के लिए अजेय है। मुझे अन्य मंदिर देखने हैं। कल सुबह मैं चला जाऊँगा। थोड़ी देर तक चुपचाप विचार करने के बाद उसने अचानक कहा, पवित्र शूरवीरों के नेता, मुझसे एक अभिमानपूर्ण अनुरोध है। लॉन्ग हाओचेन अप्रत्याशित बयान से स्तब्ध रह गया, मैं सुन रहा हूँ। टैन वान ने कहा, मुझे आशा है कि मैं बिना किसी हथियार का उपयोग किए, केवल अपनी क्षमताओं पर भरोसा करते हुए, आपको आमने सामने चुनौती दे सकूँगा। मैं जानता हूँ कि मैं आपसे अपनी तुलना करने में असमर्थ हूँ, लेकिन मैं वास्तव में जानना चाहता हूँ कि हम दोनों के बीच कितना बड़ा अंतर है। इस बिंदु पर उसे डर लग रहा था कि लॉन्ग हाओचेन उसे गलत समझ सकता है और जारी रखा, जब से मैं एक जादूगर बन गया हूँ, मैंने हमेशा अपने सभी प्रयास साधना में लगाए हैं, मास्टर को एक लक्ष्य के रूप में निर्धारित किया है, एक दिन पावर हाउस बनने की उम्मीद में। बिल्कुल मास्टर की तरह गठबंधन, मानवता के लिए लड़ने और राक्षसों का पूरी तरह से विनाश करने के लिए। मुझे आशा है कि आप मेरे लिए निर्धारित दूसरा लक्ष्य हो सकते हैं। मैं केवल आपका मार्गदर्शन मांग रहा हूँ और मेरा कोई अन्य इरादा नहीं है। लॉन्ग हाओचेन ने थोड़ा सोचने के बाद उत्तर दिया, मैं समझता हूँ। उस स्थिति में मैं कैप्टन टैन से एकांत क्षेत्र की खोज करने के लिए कहूँगा। और कोई दर्शक नहीं हो सकता। अच्छा, टैन वान ने लॉन्ग हाओचेन की चिंताओं को समझा और तुरंत सहमति दे दी। किनारे पर जुआन युवान यान कुछ कहना चाहता था, लेकिन उसने अंत तक अपनी बात रखी। लॉन्ग हाओचेन ने हान यू और कईयर को सूचित नहीं किया और जादूगर मंदिर की चौथी मंजिल ल पर एक विस्तृत दरवाजे में प्रवेश करने के लिए टेन वान के नेतृत्व में निकल गए। टेन वान ने जुआन युवान यान को आवाज़ दी, यहाँ मेरे लिए रुको। जुआन युवान यान ने अचानक लॉन्ग हाओ चेन की ओर याचना भरी दृष्टि से देखा, लेकिन लॉन्ग हाओ चेन ने क्षमा मांगते हुए कहा, कैप्टन जुआन युवान भविष्य में मेरी परेशानियों को समझने आएँगे। कैप्टन टैन, कृपया अंदर चलें। टैन वान ने दरवाजे को धक्का दिया और लॉन्ग हाओचेन के साथ प्रवेश किया। यह एक बड़ा, गोलाकार प्रशिक्षण स्थान था जहाँ कोई दर्शक नहीं था। 50 मीटर से अधिक के कुल व्यास तक पहुँचना, जिसे जादूगर के दृष्टिकोण से बहुत बड़ी जगह नहीं माना जा सकता है। यह मंदिर परीक्षण आयोजित करने का क्षेत्र है। जुआन युवान के द्वार पर पहरा देने से किसी को भी हमें परेशान नहीं करना चाहिए। जैसे ही उसने ऐसा कहा, टैन वान की छड़ी एक ही झटके में उसके हाथ से गायब हो गई। फिर उसने अपना बाहरी वस्त्र उतार दिया, उस जादुई वस्त्र को पहन लिया जो उसकी अंगूठी पर मज़बूत जादुई लहरें छोड़ रहा था और अंदर की लंबी हरी स्कर्ट को उजागर कर रही थी।
आज उसने लॉन्ग हाओचेन को उनके बीच वास्तविक अंतर का पता लगाने की चुनौती दी थी। उस दिन का दृश्य लॉन्ग हाओचेन ने नर्क के अवतरण को रोकने के लिए प्रकाश की प्रार्थनाओं का उपयोग करते हुए वास्तव में उसे आश्चर्यचकित कर दिया। अपनी अच्छी दृष्टि से वही ये भी निर्धारित कर सकता था कि लॉन्ग हाओचेन ने उस समय एक दिव्य उपकरण का उपयोग किया था। इसलिए अंत में टैन वान कुछ हद तक अविश्वसनीय रहा। किसी दैवीय उपकरण या महाकाव्य स्तर के उपकरण जैसे सोने के पिघले हुए कवच के उपयोग के बिना, क्या मैं वास्तव में मुझसे इतना अधिक मज़बूत हो सकता हूँ? वह वास्तव में उस प्रश्न का उत्तर जानना चाहती थी और अंत में लॉन्ग हाओचेन की तलाश में चली गई। उन्होंने माफ़ी मांगकर अपनी भावनाएँ व्यक्त की, साथ ही लड़ाई के समय इन चीज़ों का असर अपनी मानसिक स्थिति पर नहीं पड़ने दिया। लॉन्ग हाओचेन ने उत्तर दिया, कैप्टन टैन, इस बार नोट्स की तुलना समाप्त करने के बाद चाहे कोई भी जीतता हो, मेरा आपसे एक अनुरोध है और मुझे इसमें आपकी मदद की उम्मीद है। टैन वान विचलित दिखे, कैसा अनुरोध? लॉन्ग हाओचेन ने फीकी मुस्कान दिखाई, चलो लड़ाई खत्म होने के बाद इसके बारे में बात करेंगे। अच्छा, अपना उत्तर देते हुए टैन वान तुरंत प्रशिक्षण मैदान की ओर चला गया। ऐसी स्थिति में जहाँ दोनों पक्ष अपने उपकरणों के बिना लड़ रहे थे, एक शूरवीर एक जादूगर की तुलना में बहुत अधिक नुकसान में है। ऐसा इसलिए है क्योंकि शूरवीर न केवल अपने उपकरणों से बल्कि अपनी घुड़सवारी से भी वंचित हो जाएँगे। इससे वैश्विक स्तर पर यह काफी कमजोर हो जाएगा। और एक जादूगर के लिए अपने उपकरण का उपयोग न करना केवल पवित्रता के मामले को प्रभावित करेगा। लेकिन टैन वान लॉन्ग हाओचेन का इतना अधिक लाभ उठाने के लिए तैयार नहीं थे और इसलिए उन्होंने इस प्रशिक्षण मैदान को चुना जो केवल 50 मीटर चौड़ा था। एक जादूगर के लिए प्रतिकूल इलाके के रूप में दोनों पक्षों को समान नुकसान कहा जा सकता है। सुनहरी रोशनी की एक चमक में सोने का पिघला हुआ कवच छीन लिया गया। उसने अपनी दो भारी तलवारें भी नहीं निकाली और टैन वान की तरह प्रशिक्षण मैदान के किनारे पर पहुँचने पर उन्हें दूर रख दिया। लॉन्ग हाओचेन की सुंदर उपस्थिति को देखकर टैन वान अपना उत्साह खोने से खुद को रोक नहीं सका। सुंदर लड़के उसकी नज़र में उतने भयानक नहीं थे क्योंकि उसे किसी और चीज के भावनात्मक पहलू में ज्यादा दिलचस्पी नहीं थी। अपनी खेती को बढ़ाना ही उनके मन का एकमात्र लक्ष्य बन गया। इसलिए उनका विस्मय केवल लॉन्ग हाओचेन की उम्र तक ही रहा, भले ही वह उन्हें दूसरी बार देख रहे थे, विस्मय बिल्कुल भी कम नहीं हुआ। पवित्र शूरवीरों के नेता, मैं आ रहा हूँ, टैन वान ने ईमानदारी से घोषणा की। कृपया। टैन वान की पीठ पर हरे पंखों का एक जोड़ा लगभग तुरंत ही उगाया और तुरंत उसके दाहिने हाथ ने लॉन्ग हाओचेन पर उंगली उठाई। उसकी दिशा में एक दर्जन पवन ब्लेड चलाए गए। इनमें से प्रत्येक हवा का झोंका अपनी दिशा में चला गया। कुछ वे सीधे चले गए, कुछ झुक गए और कुछ किनारे की ओर भी मुड़ गए। ऐसा लग रहा था कि लॉन्ग हाओचेन के भागने के सभी रास्ते अवरुद्ध हो गए हैं। उसने अपने दोनों हाथ अपनी पीठ के पीछे रखे और दो कदम किनारे की ओर बढ़ा, तुरंत एक विचित्र गति से लहराया। पम पम पम। चमकदार हरी रोशनी से आध्यात्मिक ऊर्जा के टकराव की एक श्रृंखला लगातार सुनी और गूंजती रही।
दोनों हाथों को अपनी पीठ का पीछे रखते हुए लॉन्ग हाओचेन शांति से चला, शुरू से अंत तक आध्यात्मिक ऊर्जा की थोड़ी सी भी लहर या पलटवार नहीं किया। हमलावर के रूप में प्रतिद्वंद्वी की टैन वान की भावनाएँ सबसे स्पष्ट थीं। लॉन्ग हाओचेन विशेष फुटवर्क का उपयोग कर रहे थे, लेकिन धीमे दिख रहे थे तेज़ी से आगे बढ़ना। अंत में, वह हमेशा हवा के झोंकों के हमलों से बालों के बराबर बच जाता था, और कभी कभी स्वेच्छा से हवा के दो झोंकों को एक दूसरे से टकराकर उन्हें बेअसर भी कर देता था। ये प्रक्रिया सरल लगती थी, लेकिन वास्तव में इसके लिए किसी के शरीर पर अच्छे नियंत्रण के साथ साथ उत्कृष्ट भविष्यवाणी और गति की आवश्यकता होती थी, जिससे टेन वान आश्चर्य से हौंफने लगता था। ये पहली बार था जब वह किसी को वास्तव में इस तरह से हवा के थपेड़ों से बचते हुए देख रही थी। बेशक, विंड मास्टर की एकमात्र शिष्या के रूप में उसके हमले अभी शुरू ही हुए थे। जैसे ही लॉन्ग हाओचेन हवा के थपेड़ों से बचकर चल रहा था, टैन वान लगातार मंत्रोच्चार कर रहा था और उसकी उंगलियों से हरी रोशनी के गोले छूट रहे थे, जो छोटे पैमाने पर बवंडर का रूप ले रहे थे, जो केवल एक तिहाई आकार तक पहुँच रहे थे। व्यास में हाओचेन की ओर बढ़ रहा है। कुल बारह छोटे बवंडर थे। जब वे अलग अलग गति से लॉन्ग हाओचेन की दिशा में उड़ रहे थे तो पूरे प्रशिक्षण मैदान में विचित्र आवाज़ें निकल रही थीं, जबकि हवा में हवा की समृद्ध गंध भी और अधिक उन्मादी हो गई थी। एक जादूगर और एक शूरवीर के बीच आमने सामने का मामला बिल्कुल भी सबसे शक्तिशाली जादू का उपयोग करने के बारे में नहीं था, बल्कि सबसे उपयुक्त जादू का उपयोग करने के बारे में था। टैन वान द्वारा उपयोग किए गए बारह बवंडर सभी एक जैसे दिखते थे, लेकिन वास्तव में वे पूरी तरह से अलग थे। उनमें से प्रत्येक छठे चरण के मंत्र के बराबर था और उनमें से बारह को बाहर निकालने के बाद उसके सुंदर चेहरे पर पीलापन आ गया। आखिरकार ये बिना किसी जादुई वस्त्र के था और उसकी साधना सातवें चरण के मध्य भाग तक पहुँचने के साथ ये पहले से ही उसकी सीमाएँ थीं। इन बवंडरों में से कुछ लगातार मुड़े, कुछ विपरीत दिशा में, लेकिन प्रत्येक ने अलग अलग रास्ता अपनाया। अगर कोई एक को तोड़ दे तो बाकी लोग तुरंत उसकी ओर आकर्षित हो जाएँगे और लगभग तुरंत ही दुश्मन तक पहुँच जाएँगे। एकल लक्ष्य मंत्रों के बीच इन बारह छोटे पैमाने के बवंडरों में काफी जटिल जादू का उपयोग किया गया था। यदि इसकी पूरी शक्ति हिट होती है तो यह आठवें चरण के एकल लक्ष्य मंत्र तक मेल खा सकता है। लॉन्ग हाओचेन की आगे की गति धीमी हो गई, क्योंकि वे बारह बवंडर सभी दिशाओं से आ रहे थे। अपना दाहिना हाथ ऊपर उठाने पर कोई एक सफ़ेद रोशनी को फैलते हुए देख सकता था, जो पांच फुट लंबी भारी तलवार का आकार ले रही थी। इसके बाद लॉन्ग हाओचेन ने अपनी आँखें बंद कर ली, अपना बायां पैर आगे बढ़ाया और धीरे धीरे घनीभूत आध्यात्मिक ऊर्जा से वार किया। स्पिरिट माउंटेन राज्य में आध्यात्मिक ऊर्जा का भौतिकीकरण। नहीं, लॉन्ग हाओचेन की खेती अभी तक उस चरण तक नहीं पहुँची थी, क्योंकि वह अभी भी स्पिरिट माउंटेन को इस स्तर तक नियोजित करने में असमर्थ था। ये वास्तव में एक प्रसिद्ध कौशल पवित्र तलवार थी। अपने हाथ को तलवार के रूप में उपयोग करने से स्पष्ट रूप से पवित्र तलवार की शक्ति सीमित हो जाएगी, लेकिन उसकी प्रकाश आध्यात्मिक ऊर्जा की शुद्धता के कारण लॉन्ग हाओचेन का हथियार वास्तविक प्रकाश विशेषता वाली भारी तलवार से बहुत अलग नहीं दिखता था।
धीमी गति के बाद ये स्लैश एक पंख की तरह हल्का लग रहा था, लेकिन फिर भी यह उस पहले बवंडर से टकराया जो इससे टकराने वाला था। अभी भी बहुत दूर टैन वान पहले से ही आत्मसंतुष्ट दिख रहा था। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप कितने मजबूत हैं, जब तक आप मेरे बवंडर के संपर्क में आते हैं, मैं तुरंत बवंडर का निर्माण शुरू कर दूंगा। मैं देखना चाहता हूं कि क्या आप कुछ रक्षात्मक उपकरणों के बिना मेरे आठवें चरण का सामना कर सकते हैं। लेकिन एल में शालीनता तान वान का चेहरा कुछ क्षण के लिए ही आश्चर्यचकित रह गया। बवंडर से गुजरते समय लॉन्ग हाओचेन ने उसकी ओर से कोई प्रतिक्रिया भी नहीं की। ऐसा प्रतीत हो रहा था मानो ये बवंडर, जो अपनी अत्यधिक काटने की शक्ति से युक्त है, बस उसके हाथ का विस्तार बन गया क्योंकि यह उसके बगल में उठ गया। लॉन्ग हाओचेन की उपस्थिति तुरंत गायब हो गई, पूरी तरह से आसपास के वायु सार में घुल मिल गई। अन्य ग्यारह बवंडर बिना कोई हमला किए बस इसके चारों ओर टकरा गए। जैसे ही उसका दाहिना हाथ हल्के से कंपन हुआ, लॉन्ग हाओचेन ने काटने की गति की, क्योंकि उसके हाथ की नोक पर बवंडर हवा में फैलते हुए हरे रंग की रोशनी के टुकड़ों में बदल गया। पहला बवंडर गायब होने के बाद भी पवित्र तलवार यही थी। अन्य ग्यारह ने तुरंत प्रतिक्रिया दिखाई, सभी एक साथ लॉन्ग हाओचेन की ओर बढ़ रहे थे। इस क्षण में लॉन्ग हाओचेन की बहुत धीमी आकृति ने अचानक सब कुछ तेज कर दिया, क्योंकि उसके हाथ में मौजूद पवित्र तलवार ने लगातार ग्यारह बहुत करीबी वार किए। सभी ग्यारह बवंडर हवा में ही रुक गए और तुरंत बिना किसी निशान के गायब हो गए। जैसे ही उसकी आकृति चमकी, तुरंत प्रति कदम दस मीटर पार करते हुए लॉन्ग हाओचेन एक झटके में टेन वान के सामने आ गया। टेन वान ने अनजाने में अपनी भुजाएं लगभग दिमाग से बाहर उठाई और लॉन्ग हाओचेन पर दो मुट्ठियां तान दी। उनके दोनों हाथों में हरी रोशनी काफी तेजी से घूम रही थी। यह एक अप्रत्याशित मार्शल रणनीति थी। लॉन्ग हाओचेन वास्तव में इस झटके से बिना तैयारी के नहीं पकड़ा गया था, लेकिन उसने इसका विरोध करने की कोशिश नहीं की, जिससे टैन वान की मुट्ठियों ने उसकी छाती पर हमला कर दिया। बैंग बैंग, दो आवाजें आई, लेकिन लॉन्ग हाओचेन गतिहीन रहा। टैन वान ने महसूस किया कि जैसे ही उसका हाथ हवा की तात्विक आध्यात्मिक ऊर्जा से ओतप्रोत होकर लॉन्ग हाओचेन पर पड़ा, वह कंपन के बीच तुरंत ही नष्ट हो गई, बिना किसी नुकसान के। उसके शरीर को कम से कम क्षति हो। लॉन्ग हाओचेन ने गतिहीन रहकर जवाबी कार्रवाई शुरू नहीं की। जब वह उसे घूर रहा था तो उसके हाथ दोनों तरफ झुक गए। अपने दोनों हाथों को नीचे रखते हुए टैन वान ने लॉन्ग हाओचेन की ओर एक निर्जीव दृष्टि डाली, यह मेरा नुकसान है। ये शब्द उसके मुंह से बड़ी मुश्किल से निकले, लेकिन उसके पास अपनी हार स्वीकार करने के अलावा कोई चारा नहीं था। वह समझ सकती थी कि लॉन्ग हाओचेन की खेती उससे बेहतर थी, बल्कि बहुत ही बेहतर थी। यह न केवल उनकी आध्यात्मिक ऊर्जा थी, बल्कि वास्तविक युद्ध में उनका अनुभव, साथ ही उनकी ताकत, धारणा और उनकी क्षमताओं का उपयोग भी एक साथ जुड़ गया था। मैं हर तरह से बिल्कुल अलग स्तर पर था। लॉन्ग हाओचेन दो कदम पीछे हट गया, जिससे उसकी दूरी टैन वान से अलग हो गई। आपका आखिरी जादुई हमला काफी शक्तिशाली था। यदि वह हवा में आवृत्तियों को नियंत्रित करने में विशेषज्ञ नहीं होता तो उसका विरोध करना बहुत मुश्किल होता।
जिस तरह ली शिन ने लिन शिन को एक बड़ी शारीरिक लड़ाई के लिए मजबूर किया था, उसी समय लॉन्ग हाओचेन दो मेहमानों से मिल रहे थे। नमस्कार, पवित्र शूरवीरों के नेता। जैसे ही लॉन्ग हाओचेन ने दरवाज़ा खोला, बाहर मौजूद मेहमानों ने आदरपूर्वक उसे प्रणाम किया। प्रश्न में दो लोग टैन वान और जुआन युवान यान थे। टैन वान हमेशा की तरह दिख रहा था और जुआन युवान यान स्पष्ट रूप से काफ़ी असहज महसूस कर रहा था। अपना सिर थोड़ा नीचे करके उसने सीधे लॉन्ग हाओचेन की ओर देखने की हिम्मत नहीं की। लॉन्ग हाओचेन ने आश्चर्य से उनकी ओर देखा, वे दोनों हैं। टैन वान में वह गर्व और शीतलता नहीं थी जो पहले हुआ करती थी। जब वे पहली बार मिले तो मुस्कुराते हुए उससे पूछा, क्या आप हमें बातचीत के लिए आने दे सकते हैं? कृपया। लॉन्ग हाओचेन उन दोनों को अंदर आने देते हुए प्रवेश द्वार से पीछे हट गया। फ़िलहाल उसने अभी भी अपना सोना पिघला हुआ कवच पहना हुआ था। अपनी पहचान छिपाने के लिए यहाँ तक कि कमरे में अकेले खेती करते समय भी वह इसे आसानी से नहीं उतारता था। लेकिन सौभाग्य से ये कवच काफ़ी आरामदायक था और उसे कभी भी असहज महसूस नहीं हुआ। पवित्र शूरवीरों के नेता, हम आपसे माफ़ी मांगने आए हैं। हम उस वक्त इस मामले में गलत थे। इसके अलावा, हम टोम्बल माउंटेन पास में आपकी उपस्थिति के लिए आपको धन्यवाद देना चाहते हैं। हम क्षमा चाहते हैं। जैसा कि उन्होंने कहा, टैन वान बहुत सम्मानपूर्वक लॉन्ग हाओचेन की ओर झुके। ये किसी जादूगर का अभिवादन नहीं था, बल्कि एक ईमानदार प्रणाम था जिसे एक ही पीढ़ी के दो लोगों के बीच अतिरंजित माना जा सकता है। किनारे पर रहते हुए जुआन युवान यान भी उसकी ओर झुक गया, लेकिन उसकी चाल और भी अधिक असंभावित लग रही थी। उस दिन की लड़ाई के बाद लॉन्ग हाओचेन को एक बार फिर जादूगर मंदिर के नेता ली झेंगजी ने बुलाया। उनके भाषण की सामग्री के बारे में कोई नहीं जानता था, लेकिन थोड़ी देर बाद विजार्ड टेंपल ने बारहवें गोल्डन नाइट के रूप में जाने जाने वाले पवित्र शूरवीरों के नेता की वीरता के बारे में एक सार्वजनिक घोषणा की और टेंपल की दोस्ती की गहरी अमर भावनाओं को व्यक्त किया। जादूगर का ध्यान हमेशा उसकी ओर रहेगा। लॉन्ग हाओचेन ने फीकी मुस्कान दिखाई, उन दोनों को इस तरह का व्यवहार करने की ज़रूरत नहीं है। उन्होंने कुछ गलत नहीं किया। मैं केवल यह आशा करता हूं कि अल्प भविष्य में जादूगर के मंदिर और शूरवीर के मंदिर के बीच संबंध में सुधार किया जा सकता है। उस वक्त मुझे आप दोनों के सहयोग की ज़रूरत पड़ सकती है। टैन वान ने इस पर कोई प्रतिक्रिया नहीं दी, बल्कि विषय बदलते हुए कहा, पवित्र शूरवीरों के नेता, जैसा मैंने सुना, क्या आपकी पार्टी जाने वाली है? लॉन्ग हाओचेन ने सिर हिलाया, टोम्बल माउंटेन पास पहले से ही हमला करने के लिए अजेय है। मुझे अन्य मंदिर देखने हैं। कल सुबह मैं चला जाऊँगा। थोड़ी देर तक चुपचाप विचार करने के बाद उसने अचानक कहा, पवित्र शूरवीरों के नेता, मुझसे एक अभिमानपूर्ण अनुरोध है। लॉन्ग हाओचेन अप्रत्याशित बयान से स्तब्ध रह गया, मैं सुन रहा हूँ।
टैन वान ने कहा, मुझे आशा है कि मैं बिना किसी हथियार का उपयोग किए, केवल अपनी क्षमताओं पर भरोसा करते हुए, आपको आमने सामने चुनौती दे सकूँगा। मैं जानता हूँ कि मैं आपसे अपनी तुलना करने में असमर्थ हूँ, लेकिन मैं वास्तव में जानना चाहता हूँ कि हम दोनों के बीच कितना बड़ा अंतर है। इस बिंदु पर उसे डर लग रहा था कि लॉन्ग हाओचेन उसे गलत समझ सकता है और जारी रखा, जब से मैं एक जादूगर बन गया हूँ, मैंने हमेशा अपने सभी प्रयास साधना में लगाए हैं, मास्टर को एक लक्ष्य के रूप में निर्धारित किया है, एक दिन पावर हाउस बनने की उम्मीद में। बिल्कुल मास्टर की तरह गठबंधन, मानवता के लिए लड़ने और राक्षसों का पूरी तरह से विनाश करने के लिए। मुझे आशा है कि आप मेरे लिए निर्धारित दूसरा लक्ष्य हो सकते हैं। मैं केवल आपका मार्गदर्शन मांग रहा हूँ और मेरा कोई अन्य इरादा नहीं है। लॉन्ग हाओचेन ने थोड़ा सोचने के बाद उत्तर दिया, मैं समझता हूँ। उस स्थिति में मैं कैप्टन टैन से एकांत क्षेत्र की खोज करने के लिए कहूँगा। और कोई दर्शक नहीं हो सकता। अच्छा, टैन वान ने लॉन्ग हाओचेन की चिंताओं को समझा और तुरंत सहमति दे दी। किनारे पर जुआन युवान यान कुछ कहना चाहता था, लेकिन उसने अंत तक अपनी बात रखी। लॉन्ग हाओचेन ने हान यू और कयर को सूचित नहीं किया और टैन वा उसे ले गया एन जादूगर के मंदिर की चौथी मंजिल पर एक चौड़े दरवाजे से प्रवेश करना। टैन वान ने जुआन युवान यान को आवाज दी, यहाँ मेरे लिए रुको। जुआन युवान यान ने अचानक लॉन्ग हाओचेन की ओर याचना भरी दृष्टि से देखा, लेकिन लॉन्ग हाओचेन ने क्षमा मांगते हुए कहा, कैप्टन जुआन युवान भविष्य में मेरी परेशानियों को समझने आएँगे। कैप्टन टैन, कृपया अंदर चलें। टैन वान ने दरवाजे को धक्का दिया और लॉन्ग हाओचेन के साथ प्रवेश किया। यह एक बड़ा, गोलाकार प्रशिक्षण स्थान था जहां कोई दर्शक नहीं था। 50 मीटर से अधिक के कुल व्यास तक पहुंचना, जिसे जादूगर के दृष्टिकोण से बहुत बड़ी जगह नहीं माना जा सकता है। यह मंदिर परीक्षण आयोजित करने का क्षेत्र है। जुआन युवान के द्वार पर पहरा देने से किसी को भी हमें परेशान नहीं करना चाहिए। जैसे ही उसने ऐसा कहा, टैन वान की छड़ी एक ही झटके में उसके हाथ से गायब हो गई। फिर उसने अपना बाहरी वस्त्र उतार दिया, उस जादुई वस्त्र को पहन लिया जो उसकी अंगूठी पर मजबूत जादुई लहरें छोड़ रहा था और अंदर की लंबी हरी स्कर्ट को उजागर कर रही थी। आज उसने लॉन्ग हाओचेन को उनके बीच वास्तविक अंतर का पता लगाने की चुनौती दी थी। उस दिन नर्क के अवतरण को रोकने के लिए प्रकाश की प्रार्थनाओं का उपयोग करते हुए लॉन्ग हाओचेन के दृश्य ने वास्तव में उसे आश्चर्यचकित कर दिया। अपनी अच्छी दृष्टि से वह ये भी निर्धारित कर सकता था कि लॉन्ग हाओचेन ने उस समय एक दिव्य उपकरण का उपयोग किया था। इसलिए अंत में टैन वान कुछ हद तक अविश्वसनीय रहा। किसी दैवीय उपकरण या महाकाव्य स्तर के उपकरण जैसे सोने के पिघले हुए कवच के उपयोग के बिना, क्या मैं वास्तव में मुझसे इतना अधिक मजबूत हो सकता हूँ? वह वास्तव में उस प्रश्न का उत्तर जानना चाहती थी और अंत में लॉन्ग हाओचेन की तलाश में चली गई। उन्होंने माफी मांगकर अपनी भावनाएं व्यक्त की, साथ ही लड़ाई के समय इन चीजों का असर अपनी मानसिक स्थिति पर नहीं पड़ने दिया। लॉन्ग हाओचेन ने उत्तर दिया, कैप्टन टैन, इस बार नोट्स की तुलना समाप्त करने के बाद चाहे कोई भी जीतता हो, मेरा आपसे एक अनुरोध है और मुझे इसमें आपकी मदद की उम्मीद है।
टैन वान विचलित दिखे, कैसा अनुरोध। लॉन्ग हाओचेन ने फीकी मुस्कान दिखाई, चलो लड़ाई खत्म होने के बाद इसके बारे में बात करेंगे। अच्छा, अपना उत्तर देते हुए टैन वान तुरंत प्रशिक्षण मैदान की ओर चला गया। ऐसी स्थिति में जहां दोनों पक्ष अपने उपकरणों के बिना लड़ रहे थे, एक शूरवीर एक जादूगर की तुलना में बहुत अधिक नुकसान में है। ऐसा इसलिए है क्योंकि शूरवीर न केवल अपने उपकरणों से बल्कि अपनी घुड़सवारी से भी वंचित हो जाएंगे। इससे वैश्विक स्तर पर यह काफी कमजोर हो जाएगा। और एक जादूगर के लिए अपने उपकरण का उपयोग न करना केवल पवित्रता के मामले को प्रभावित करेगा। लेकिन टैन वान लॉन्ग हाओचेन का इतना अधिक लाभ उठाने के लिए तैयार नहीं थे, और इसलिए उन्होंने इस प्रशिक्षण मैदान को चुना जो केवल 50 मीटर चौड़ा था। एक जादूगर के लिए प्रतिकूल इलाके के रूप में दोनों पक्षों को समान नुकसान कहा जा सकता है। सुनहरी रोशनी की एक चमक में सोने का पिघला हुआ कवच छीन लिया गया। उसने अपनी दो भारी तलवारें भी नहीं निकाली और टैन वान की तरह प्रशिक्षण मैदान के किनारे पर पहुंचने पर उन्हें दूर रख दिया। लॉन्ग हाओचेन की सुंदर उपस्थिति को देखकर टैन वान अपना उत्साह खोने से खुद को रोक नहीं सका। सुंदर लड़के उसकी नज़र में उतने भयानक नहीं थे क्योंकि उसे किसी और चीज के भावनात्मक पहलू में ज्यादा दिलचस्पी नहीं थी। अपनी खेती को बढ़ाना ही उनके मन का एकमात्र लक्ष्य बन गया। इसलिए उनका विस्मय केवल लॉन्ग हाओचेन की उम्र तक ही रहा, भले ही वह उन्हें दूसरी बार देख रहे थे, विस्मय बिल्कुल भी कम नहीं हुआ। के नेता पवित्र सज्जनों, मैं आ रहा हूँ, टैन वान ने ईमानदारी से घोषणा की। कृपया। टैन वान की पीठ पर हरे पंखों का एक जोड़ा लगभग तुरंत ही उगाया और तुरंत उसके दाहिने हाथ ने लॉन्ग हाओचेन पर उंगली उठाई। उसकी दिशा में एक दर्जन पवन ब्लेड चलाए गए। इनमें से प्रत्येक हवा का झोंका अपनी दिशा में चला गया। कुछ सीधे चले गए, कुछ झुक गए और कुछ किनारे की ओर भी मुड़ गए। ऐसा लग रहा था कि लॉन्ग हाओचेन के भागने के सभी रास्ते अवरुद्ध हो गए हैं। उसने अपने दोनों हाथ अपनी पीठ के पीछे रखे और दो कदम किनारे की ओर बढ़ा, तुरंत एक विचित्र गति से लहराया। पम पम पम। चमकदार हरी रोशनी से आध्यात्मिक ऊर्जा के टकराव की एक श्रृंखला लगातार सुनी और गूंजती रही। दोनों हाथों को अपनी पीठ के पीछे रखते हुए लॉन्ग हाओ चेन शांति से चला, शुरू से अंत तक आध्यात्मिक ऊर्जा की थोड़ी सी भी लहर या पलटवार नहीं किया। हमलावर के रूप में प्रतिद्वंद्वी की टैन वान की भावनाएं सबसे स्पष्ट थीं। लॉन्ग हाओ चेन विशेष फुटवर्क का उपयोग कर रहा था, जो धीमा दिखाई दे रहा था लेकिन तेजी से आगे बढ़ रहा था। अंत में वह हमेशा हवा के झोंकों के हमलों से बालों के बराबर बच जाता था और कभी कभी स्वेच्छा से हवा के दो झोंकों को एक दूसरे से टकराकर उन्हें बेअसर भी कर देता था। ये प्रक्रिया सरल लगती थी, लेकिन वास्तव में इसके लिए किसी के शरीर पर अच्छे नियंत्रण के साथ साथ उत्कृष्ट भविष्यवाणी और गति की आवश्यकता होती थी, जिससे टेन वान आश्चर्य से हौंफने लगता था। ये पहली बार था जब वह किसी को वास्तव में इस तरह से हवा के थपेड़ों से बचते हुए देख रही थी। बेशक विंड मास्टर की एकमात्र शिष्या के रूप में उसके हमले अभी शुरू ही हुए थे।
जैसे ही लॉन्ग हाओचेन हवा के थपेड़ों से बचकर चल रहा था, टैन वान लगातार मंत्रोच्चार कर रहा था और उसकी उंगलियों से हरी रोशनी के गोले छूट रहे थे, जो छोटे पैमाने पर बवंडर का रूप ले रहे थे, जो आकार के केवल एक तिहाई तक पहुँच रहे थे। मीटर व्यास में हाओचेन की ओर बढ़ रहा है। कुल बारह छोटे बवंडर थे। जब वे अलग अलग गति से लॉन्ग हाओचेन की दिशा में उड़ रहे थे तो पूरे प्रशिक्षण मैदान में विचित्र आवाज़ें निकल रही थीं, जबकि हवा में हवा की समृद्ध गंध भी और अधिक उन्मादी हो गई थी। एक जादूगर और एक शूरवीर के बीच आमने सामने का मामला बिल्कुल भी सबसे शक्तिशाली जादू का उपयोग करने के बारे में नहीं था, बल्कि सबसे उपयुक्त जादू का उपयोग करने के बारे में था। टैन वान द्वारा उपयोग किए गए बारह बवंडर सभी एक जैसे दिखते थे, लेकिन वास्तव में वे पूरी तरह से अलग थे। उनमें से प्रत्येक छठे चरण के मंत्र के बराबर था और उनमें से बारह को बाहर निकालने के बाद उसके सुंदर चेहरे पर पीलापन आ गया। आखिरकार ये बिना किसी जादुई वस्त्र के था और उसकी साधना सातवें चरण के मध्य भाग तक पहुँचने के साथ ये पहले से ही उसकी सीमाएँ थीं। इन बवंडरों में से कुछ लगातार मुड़े, कुछ विपरीत दिशा में, लेकिन प्रत्येक ने अलग अलग रास्ता अपनाया। अगर कोई एक को तोड़ दे तो बाकी लोग तुरंत उसकी ओर आकर्षित हो जाएँगे और लगभग तुरंत ही दुश्मन तक पहुँच जाएँगे। एकल लक्ष्य मंत्रों के बीच इन बारह छोटे पैमाने के बवंडरों में काफी जटिल जादू का उपयोग किया गया था। यदि इसकी पूरी शक्ति हिट होती है तो यह आठवें चरण के एकल लक्ष्य मंत्र तक मेल खा सकता है। लॉन्ग हाओचेन की आगे की गति धीमी हो गई, क्योंकि वे बारह बवंडर सभी दिशाओं से आ रहे थे। अपना दाहिना हाथ ऊपर उठाने पर कोई एक सफेद रोशनी को फैलते हुए देख सकता था, जो एक मीटर लंबी भारी तलवार का आकार ले रही थी और माप रही थी लंबा। इसके बाद लॉन्ग हाओचेन ने अपनी आँखें बंद कर ली, अपना बायां पैर आगे बढ़ाया और धीरे धीरे घनीभूत आध्यात्मिक ऊर्जा से वार किया। स्पिरिट माउंटेन राज्य में आध्यात्मिक ऊर्जा का भौतिकीकरण। नहीं, लॉन्ग हाओचेन की खेती अभी तक उस चरण तक नहीं पहुँची थी, क्योंकि वह अभी भी स्पिरिट माउंटेन को इस स्तर तक नियोजित करने में असमर्थ था। ये वास्तव में एक प्रसिद्ध कौशल पवित्र तलवार थी। अपने हाथ को तलवार के रूप में उपयोग करने से स्पष्ट रूप से पवित्र तलवार की शक्ति सीमित हो जाएगी, लेकिन उसकी प्रकाश आध्यात्मिक ऊर्जा की शुद्धता के कारण लॉन्ग हाओचेन का हथियार वास्तविक प्रकाश विशेषता वाली भारी तलवार से बहुत अलग नहीं दिखता था। धीमी गति के बाद ये स्लैश एक पंख की तरह हल्का लग रहा था, लेकिन फिर भी यह उस पहले बवंडर से टकराया जो इससे टकराने वाला था। अभी भी बहुत दूर टैन वान पहले से ही आत्मसंतुष्ट दिख रहा था। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप कितने मजबूत हैं, जब तक आप मेरे बवंडर के संपर्क में आते हैं, मैं तुरंत बवंडर का निर्माण शुरू कर दूँगा। मैं देखना चाहता हूँ कि क्या आप कुछ रक्षात्मक उपकरणों के बिना मेरे आठवें चरण का सामना कर सकते हैं। लेकिन टेन वान के चेहरे पर शालीनता कुछ पल के लिए ही रही, फिर आश्चर्य में बदल गई। बवंडर से गुजरते समय लॉन्ग हाओचेन ने उसकी ओर से कोई प्रतिक्रिया भी नहीं की। ऐसा प्रतीत हो रहा था मानो ये बवंडर, जो अपनी अत्यधिक काटने की शक्ति से युक्त है, बस उसके हाथ का विस्तार बन गया क्योंकि यह उसके बगल में उठ गया।
लॉन्ग हाओचेन की उपस्थिति तुरंत गायब हो गई, पूरी तरह से आसपास के वायु सार में घुल मिल गई। अन्य ग्यारह बवंडर बिना कोई हमला किए बस इसके चारों ओर टकरा गए। जैसे ही उसका दाहिना हाथ हल्के से कंपन हुआ, लॉन्ग हाओचेन ने काटने की गति की, क्योंकि उसके हाथ की नोक पर बवंडर हवा में फैलते हुए हरे रंग की रोशनी के टुकड़ों में बदल गया। पहला बवंडर गायब होने के बाद भी पवित्र तलवार यही थी। अन्य ग्यारह ने तुरंत प्रतिक्रिया दिखाई, सभी एक साथ लॉन्ग हाओचेन की ओर बढ़ रहे थे। इस क्षण में लॉन्ग हाओचेन की बहुत धीमी आकृति ने अचानक सब कुछ तेज कर दिया, क्योंकि उसके हाथ में मौजूद पवित्र तलवार ने लगातार ग्यारह बहुत करीबी वार किए। सभी ग्यारह बवंडर हवा में ही रुक गए और तुरंत बिना किसी निशान के गायब हो गए। जैसे ही उसकी आकृति चमकी, तुरंत प्रति कदम दस मीटर पार करते हुए लॉन्ग हाओचेन एक झटके में टेन वान के सामने आ गया। टेन वान ने अनजाने में अपनी भुजाएँ लगभग दिमाग से बाहर उठाई और लॉन्ग हाओचेन पर दो मुट्ठियाँ तान दी। उनके दोनों हाथों में हरी रोशनी काफी तेजी से घूम रही थी। यह एक अप्रत्याशित मार्शल रणनीति थी। लॉन्ग हाओचेन वास्तव में इस झटके से बिना तैयारी के नहीं पकड़ा गया था, लेकिन उसने इसका विरोध करने की कोशिश नहीं की, जिससे टैन वान की मुट्ठियों ने उसकी छाती पर हमला कर दिया। बैंग बैंग, दो आवाजें आई, लेकिन लॉन्ग हाओचेन गतिहीन रहा। टैन वान ने महसूस किया कि जैसे ही उसका हाथ हवा की तात्विक आध्यात्मिक ऊर्जा से ओतप्रोत होकर लॉन्ग हाओचेन पर पड़ा, कंपन के बीच ऊर्जा तुरंत नष्ट हो गई, जिससे उसके शरीर को जरा भी नुकसान नहीं हुआ। लॉन्ग हाओचेन ने गतिहीन रहकर जवाबी कार्रवाई शुरू नहीं की। जब वह उसे घूर रहा था तो उसके हाथ दोनों तरफ झुक गए। अपने दोनों हाथों को नीचे रखते हुए टैन वान ने लॉन्ग हाओचेन की ओर एक निर्जीव दृष्टि डाली, यह मेरा नुकसान है। ये शब्द उसके मुंह से बड़ी मुश्किल से निकले, लेकिन उसके पास अपनी हार स्वीकार करने के अलावा कोई चारा नहीं था। वह समझ सकती थी कि लॉन्ग हाओचेन की खेती उससे बेहतर थी, बस बहुत ऊंचा। यह न केवल उनकी आध्यात्मिक ऊर्जा थी, बल्कि वास्तविक युद्ध में उनका अनुभव, साथ ही उनकी ताकत, धारणा और उनकी क्षमताओं का उपयोग भी एक साथ जुड़ गया था। मैं हर तरह से बिल्कुल अलग स्तर पर था। लॉन्ग हाओचेन दो कदम पीछे हट गया, जिससे उसकी दूरी टेन वान से अलग हो गई। आपका आखिरी जादुई हमला काफी शक्तिशाली था। यदि वह हवा में आवृत्तियों को नियंत्रित करने में विशेषज्ञ नहीं होता तो उसका विरोध करना बहुत मुश्किल होता। टेन वान की मुस्कान कड़वी थी, आपको मुझे सांत्वना देने की जरूरत नहीं है। हानि तो हानि है, दोनों के बीच बस इतना ही अंतर है। हालांकि मेरे दो प्रश्न हैं। सबसे पहले, आपने मेरे बवंडर निर्माण को कैसे काटा? और दूसरी बात यह कि तुम्हें मालूम ही है कि मैंने मार्शल आर्ट सीखी है, लेकिन ये रहस्य सिर्फ मेरे अध्यापक ही जानते हैं। यहाँ तक कि लिन शिन को भी इसके बारे में पता नहीं है। क्या वह मास्टर ही हो सकता है जिसने आपको इसके बारे में बताया हो? ये हो ही नहीं सकता। टेन वान की मुस्कान कड़वी थी, आपको मुझे सांत्वना देने की जरूरत नहीं है।
हानि तो हानि है, दोनों के बीच बस इतना ही अंतर है। हालाँकि मेरे दो प्रश्न हैं। सबसे पहले, आपने मेरे बवंडर निर्माण को कैसे काटा? और दूसरी बात यह कि तुम्हें मालूम ही है कि मैंने मार्शल आर्ट सीखी है, लेकिन ये रहस्य सिर्फ मेरे अध्यापक ही जानते हैं। यहाँ तक कि लिन शिन को भी इसके बारे में पता नहीं है। क्या वह मास्टर ही हो सकता है जिसने आपको इसके बारे में बताया हो? ये हो ही नहीं सकता। अध्याय पाँच सौ अट्ठावन युद्ध की खूनी देवी के आँसू भाग एक। टैन वान ने कड़वी मुस्कान के साथ कहा, आपको मुझे सांत्वना देने की जरूरत नहीं है। हानि तो हानि है, दोनों के बीच बस इतना ही अंतर है। हालाँकि मेरे दो प्रश्न हैं। सबसे पहले, आपने मेरे बवंडर निर्माण को कैसे काटा? और दूसरी बात यह कि तुम्हें तो मालूम ही है कि मैंने मार्शल आर्ट सीखी है, लेकिन ये रहस्य सिर्फ मेरे अध्यापक ही जानते हैं। यहाँ तक कि लिन शिन को भी इसके बारे में पता नहीं है। क्या ऐसा हो सकता है कि मास्टर ने ही आपको बताया हो? ऐसा नहीं हो सकता। लॉन्ग हाओचेन ने फीकी मुस्कान दिखाए, मुझे आपके बवंडर के खिलाफ पूरी ताकत लगानी पड़ी। पहले मैंने खुद ही वेव्स ऑफ लाइट नामक एक तकनीक बनाई थी। यह आध्यात्मिक ऊर्जा तरंग आवृत्तियों की जांच पर आधारित है। इस कारण से मैंने पहले ही पाया था कि आपके बवंडर का निर्माण करने वाले प्रत्येक बवंडर अलग अलग थे। यह अवमानना का कार्य नहीं था कि मैंने अपनी आंखें बंद कर ली, बल्कि अपना ध्यान इन बवंडरों की विविधताओं को निर्धारित करने पर केंद्रित किया। यदि मेरा उत्तर गलत होता तो वे अपनी असली शक्ति से विस्फोट कर देते। अंत में मैंने उनकी आवृत्ति में अंतर निर्धारित किया और अंततः उन्हें बेअसर करने के लिए प्रत्येक बवंडर में अंतराल पाया। इसे पूरा करने के लिए बहुत अधिक ध्यान केंद्रित करना पड़ा। टैन वान अभी भी इसे समझने में असमर्थ लग रहा था, लेकिन उसने कभी भी आपकी तलवार के इरादे जैसा कुछ नहीं देखा था। यहाँ तक कि योद्धा के मंदिर के ताकतवर लोगों के पास भी इस संबंध में आपकी बराबरी करने वाला कोई नहीं है। यदि मैं गलत नहीं हूं, तो आपको पहले ही अपनी तलवार के साथ एक होने की सीमा तक पहुंच जाना चाहिए ताकि आप बिना किसी प्रतिबंध के उस तलवार के इरादे का उपयोग कर सकें। ये निश्चित तौर पर एक या दो दिन में समझ आने वाली बात नहीं है। आपने ऐसी मार्शल उपलब्धियां कैसे हासिल की? लॉन्ग हाओचेन ने फीकी मुस्कान दिखाए, इस प्रश्न का उत्तर देना और भी आसान है। जैसे आप जादू के साथ साथ मार्शल आर्ट का प्रशिक्षण ले रहे हैं, मैं न केवल एक गार्डियन नाइट हूं, बल्कि एक एवेंजर नाइट भी हूं। मेरी तलवारबाजी स्वाभाविक रूप से एक प्रमुख फोकस आइटम है। टैन वान ने अपनी आंखें चौड़ी की, एक शूरवीर या अभिभावक और बदला लेने वाला। और आप वास्तव में इन दो प्रकार के शूरवीर कौशलों में पूर्ण सामंजस्य बिठाने में सक्षम हैं। ऐसा लगता है कि आपका नाइट टेम्पल अभी भी हमसे बहुत आगे है। इस बिंदु पर पहुंचकर वह घृणा महसूस किए बिना नहीं रह सकी। लॉन्ग हाओचेन ने जारी रखा, चलिए आपके दूसरे प्रश्न का उत्तर देते हैं। ये वास्तव में ली झेंगजी का धन्यवाद है कि मुझे जादू और मार्शल आर्ट में आपकी दोहरी विशेषज्ञता के बारे में पता चला। ऐसा नहीं है कि उसने मुझे बताया, बल्कि उसने मुझे ये दिखाया।
क्योंकि जिस दिन लीडर ली पवन देव अवतार में परिवर्तित हुए, मुझे एक विशेष अनुभूति हुई। हालाँकि वह उस दिन एक शक्तिशाली निषिद्ध स्तर के मंत्र का उपयोग कर रहा था, यदि उसके पास पर्याप्त मार्शल निपुणता नहीं होती तो वह संभवतः तलवार की स्थिरता के ऐसे स्तर तक नहीं पहुँच पाता। इस तरह मैंने ये साहसिक धारणा बनाई। दरअसल, मार्शल आर्ट और जादू एक संपूर्ण है। हम शूरवीरों के लिए जादू का उपयोग ग मार्शल आर्ट के पूरक के रूप में किया जाता है और इसी प्रकार शूरवीर कौशल का निर्माण होता है। इनमें से कोई भी क्षमता आध्यात्मिक ऊर्जा से शक्ति वापस ले रही है। ऐसे परिसर में जादूगरों के लिए मार्शल तकनीकों को तोड़ना असंभव नहीं है। लेकिन मेरा सुझाव है कि आप अपनी बाहरी आध्यात्मिक ऊर्जा को बढ़ाने के लिए और अधिक प्रयास करें, अन्यथा आपके मार्शल कौशल का उपयोग केवल आपकी आंतरिक आध्यात्मिक ऊर्जा पर निर्भर होकर ही सीमित रहेगा। ऐसा तब तक है जब तक कि आप एक दिन लीडर ली के साधना स्तर तक नहीं पहुँच जाते, जहाँ मार्शल आर्ट का उपयोग निषिद्ध मंत्र के माध्यम से किया जा सकता है। टैन वान ने उस पर व्यंग्य किया, आप इसे बहुत सहजता से कह रहे हैं, लेकिन यह इतना आसान कैसे हो सकता है? किसी के लिए भी एक ही समय में मार्शल आर्ट और जादू का प्रशिक्षण लेना अतुलनीय रूप से कठिन होगा। एक व्यक्ति के पास सीमित ऊर्जा होती है और ज़ाहिर तौर पर उसे विकल्प चुनने की ज़रूरत होती है। लॉन्ग हाओचेन ने सिर हिलाया, आपको इस पर मार्गदर्शन के लिए लीडर ली से पूछना होगा, मैं इस मामले में आपकी मदद नहीं कर सकता। हमारी लड़ाई अब खत्म हो गई है है ना? टैन वान ने असंतुष्ट होकर कहा, आप जीत गए। उसके बारे में क्या? क्या आप अब भी मुझे और अधिक शर्मिंदा करना चाहते हैं? लॉन्ग हाओचेन हँसते हुए बोले, आपको वास्तव में इस स्वभाव को बदलना चाहिए, अन्यथा मुझे डर है कि यह आपकी भविष्य की खेती को प्रभावित करेगा। अस्थिर भावनाओं के साथ कोई व्यक्ति कठिनाई से ही शिखर तक साधना प्राप्त कर सकता है। टैन वान हैरान था। यह अज्ञात है कि क्या उसने वास्तव में लॉन्ग हाओचेन की सलाह मानी, क्योंकि उसने एक बार फिर विषय बदल दिया। क्या आपने यह नहीं कहा कि आप मुझसे पूछने के पक्ष में हैं? अब बोलो, चूँकि आपने मुझे हरा दिया है, इसलिए मैं उसका उत्तर देने की पूरी कोशिश करूँगा। लॉन्ग हाओचेन ने जवाब दिया, मैं जल्द ही लिनशिन और अन्य लोगों के साथ जा रही हूँ, लेकिन बिग सिस्टर शिना अपने डेमन हंट स्क्वाड के साथ टोम्बल माउंटेन पास पर ही रहेंगी। मुझे आशा है कि आप उनकी देखभाल करने में मेरी मदद कर सकते हैं। मैंने हमेशा बड़ी बहन जिना को जैविक बड़ी बहन के समान ही माना है। उसकी भौहें चढ़ गईं। टैन वान ने गुस्से से जवाब दिया, क्या आप जानबूझकर मुझे शर्मिंदा करने की कोशिश कर रहे हैं? आपको मेरे और लिनशिन के बीच के मामले के बारे में पहले ही पता चल जाना चाहिए था, है ना? क्या आप चाहते हैं कि मैं अपने कट्टर शत्रु की देखभाल करूँ? क्या अच्छा विचार है? लॉन्ग हाओचेन काफ़ी असहाय हो गए, मुझे बस उम्मीद है कि आप इन शिकायतों को दूर कर सकते हैं।
उनका ज़िक्र करते हुए कहा जाए तो यह मामला किसी की गलती का नहीं हो सकता। ये सब कारकों के भयानक संयोजन का परिणाम था। क्या आप सचमुच इस मामले में हमेशा के लिए इतने कठोर बने रहने की योजना बना रहे हैं? भविष्य में आप और लिन शिन दोनों निश्चित रूप से बन जाएँगे जादूगर के मंदिर के आला कमान। मुझे यह मत बताएँ कि क्या आपको लगता है कि दोनों के बीच विरोधाभास से जादूगर मंदिर के सदस्यों में परेशानी नहीं होगी। मैं जानता हूँ कि आपको इस मामले को छोड़ना मुश्किल हो रहा है। मुझे भावनात्मक मुद्दों की भी बहुत अच्छी समझ नहीं है, इसलिए मैं आपको आमतौर पर यही सलाह दे सकता हूँ कि इसे जाने देकर अपने दिल को ठीक करें। समय सबसे अच्छा उपाय है, शायद एक दिन आपको अपना सच्चा प्यार मिल जाएगा और आप अनजाने में लिनशिन को माफ़ कर देंगे। लेकिन मुझे एक बात पर ज़ोर देना चाहिए। जादूगर मंदिर में आप चाहे कितने भी मज़बूत क्यों न हो, मुझे आशा है कि आप बड़ी बहन जिना को नुकसान नहीं पहुंचाएँगे। अन्यथा मैं तुम्हें इसके साथ नहीं जाने दूँगा और जादूगर मंदिर को भी अकेला नहीं छोड़ूँगा। क्या आप मुझे धमका रहे हैं? तो वान ने बेरुखी से पूछा। लॉन्ग हाओचेन ने लापरवाही से उत्तर दिया, ऐसा माना जा सकता है। मुझे उम्मीद है कि अगली बार जब हम मिलेंगे तो दोस्त की तरह मिलेंगे, दुश्मन की तरह नहीं। इतना कहकर वह कमरे से बाहर निकलने की ओर मुड़ गया। उनके फिगर को देखकर टैन वान को वास्तव में एक विशेष अनुभूति हुई। इस आदमी के सामने, जिसे हमेशा विजार्ड टेंपल का नंबर जीनियस माना जाता रहा है, वह वास्तव में कितना महत्वहीन था। उसे फिर से सोने का पिघला हुआ कवच पहनते हुए देखकर उसे ऐसा लगा मानो वह पीछे से अपने मालिक को देख रही हो। लेकिन वह मुझसे छोटा है। घृणा के कारण बुरा महसूस करते हुए टेन वान को झटका लगा कि उसके पास लॉन्ग हाओचेन के अनुरोध को अस्वीकार करने का हस नहीं था, उसकी हिम्मत नहीं हुई। लेकिन क्या मुझे सच में उस लड़की की देखभाल करनी चाहिए जैसा उसने कहा था? प्रातःकाल लॉन्ग हाओचेन, काय, हान यू और लिन शिन सभी टोम्बल माउंटेन पास छोड़कर दक्षिण की ओर चले गए। किसी समय ली शिन की आँखें आंसुओं से गीली हो गईं। उसके बगल में उसके दानव शिकार दस्ते के सदस्य थे। भले ही वह मूर्ख हो, ल्यूक शी को लॉन्ग हाओचेन के आगमन के बारे में पता चल जाएगा। उनके अत्यधिक दुख की भावनाएँ टैन वान से भी अधिक थीं। आखिरकार उन्होंने व्यक्तिगत रूप से अपने दानव शिकार दस्ते की वृद्धि देखी थी। केवल कुछ वर्षों के बाद उसने स्वयं को अब और आगे बढ़ाने में असमर्थ पाया। उनके बीच का अंतर पहले से ही उन्हें पकड़ने की संभावनाओं से कहीं अधिक था। कुछ ही दूरी पर टैन वान और जुवान युवान यान वहाँ खड़े थे, उनकी नजरें उन चारों के प्रस्थान पर नजर रख रही थीं। जुवान युवान यान को ऐसा लगा जैसे वह एक बड़े बोझ से मुक्त हो गया हो और उसकी उदास उपस्थिति अंततः शांत हो गई। वह हमेशा टैन वान से प्यार करती थी, लेकिन लिन शिन के पत्र के कारण टैन वान ने अपनी शादी तोड़ दी। उसने इसके लिए उससे कभी नफरत नहीं की थी, बल्कि वह लिन शिन से बेहद नफरत करता था। चूँकि लिन शिन की प्रतिभा जादूगर मंदिर में पली बढ़ी थी, टोम्बल माउंटेन दर्रे में उनके असाधारण प्रदर्शन के कारण जुवानयुवान यान की कड़वी नफरत और गहरी होती गई। यहाँ तक कि कई बार लिन शिन को निजी तौर पर ताना भी मारा, इस डर से कि कहीं टेन वान उससे छीन न लिया जाए।
लिन शिन को आखिरकार जाते हुए देखकर जुआन युवान यान ने खुद को आश्चर्यचकित पाया क्योंकि उसके जाने के बाद उसके अंदर भरी हुई शिकायत गायब हो गई थी। हालाँकि टेन वान इसे स्वीकार नहीं करना चाहती थी, लेकिन उसने अपना सबसे बड़ा प्रतिद्वंद्वी खो दिया था। जुआन युवान यान ने उसे किसी और से अधिक समझा और वह जानती थी कि वह क्या कर सकती है। टेन वान अचानक ली शिन के सामने आई और उससे कहा, रो मत। ली शिन को भयानक आश्चर्य हुआ और उसने टेन वान की ओर देखा, वह अपनी भौहें सिकुड़ने से खुद को नहीं रोक सकी। लिन शिन अभी अभी गई है, ये लड़की अब भी क्या चाहती है? थोड़ी देर रुकने के बाद टैन वान ने घोषणा की, आपका एक अच्छा भाई है। मैं हमारे सभी पुराने मामलों को हटा दूँगा। लिन शिन का कमीना मेरी यादों में नहीं कुछ और है। इतना कहने के बाद वह तुरंत पलट गया। ली शिन बेजान हो गया था, जबकि जुआन युवान यान बहुत खुश था। वह समझ गया कि आखिरकार उसका अवसर आ गया है। शायद यह उसके जीवन के वसंत का आगमन था। टोम्बल पर्वत दर्रे से अगला पड़ाव दक्षिण पूर्व किला था। योद्धा के मंदिर द्वारा निर्देशित दक्षिण पूर्वी पर्वतीय दर्रा हमेशा से ही जादूगर के मंदिर के साथ अन्योन्याश्रित रहा है। ये दोनों महान मंदिर काफी करीब थे और वे एक दूसरे को पारस्परिक सहायता देते थे, इसलिए भले ही दक्षिण पूर्व किले को कठिन समय का सामना करना पड़ा, फिर भी वे राक्षसों के आक्रमण को विफल करने में कामयाब रहे। चार दिनों की गहन यात्रा के बाद लोंग हाओ चेन और अन्य तीन अंततः इस शहर और किले तक पहुँचे, जहाँ वे पहले गए थे। उनके आगमन का समय काफी संयोगपूर्ण था क्योंकि राक्षसों की सेनाएँ दक्षिण पूर्व पर्वत पसोद के खिलाफ एक भयंकर आक्रमण शुरू करने के ठीक बीच में थीं। आठ महान दानव देवता किले के बाहर खड़े थे जिन्हें अभी युद्ध में शामिल होना था, लेकिन उनके दानव देव स्तंभों की चमक पूरी तरह से उनके शस्त्रागारों को घेर रही थी। ऊंचाई पर एक भीषण युद्ध हो रहा था, जिससे खून की हल्की बूंदें निकल रही थीं। ऊपर से नीचे देखने पर खून खराबे के दृश्य दिखाई देते थे। कैप्टन, हम क्या करें? आइए सीधे लड़ाई में शामिल होने के लिए चलें। हान यू ने लोंग हाओचेन की ओर आवाज दी। उसने सिर हिलाकर उत्तर दिया, चलो थोड़ी देर प्रतीक्षा करें। सबसे पहले आइए युवान युवान की तलाश करें। प्रकाश के दयालु होने के बावजूद उसके अपने स्वार्थी उद्देश्य भी थे। अब जब वे बहुत दूर थे और ऊपर उठाए गए थे, तो उन्होंने और हान यू ने सहयोगी के रूप में अपनी स्थिति व्यक्त करते हुए प्रकाश का सार जारी किया। दानव सेना से बचने में दक्षिण पूर्व माउंटेन पास की सहायता करना एक कर्तव्य था, लेकिन वांग युवान युवान की मदद करना और भी महत्वपूर्ण था। अपनी आँखें बंद करके स्टार किंग की सवारी करते हुए लोंग हाओचेन अपनी मानसिक शक्ति के साथ वांग युवान युवान के छायाचित्र की खोज करते हुए दक्षिण पूर्व किले की सीमा में बह गया। नीचे चल रहे युद्ध के कारण आध्यात्मिक ऊर्जा का उतार चढ़ाव अत्यंत उन्मादी था।
इससे उसकी मानसिक शक्ति में भयानक व्यवधान उत्पन्न हो गया, जिससे उसकी खोज और भी अधिक चुनौतीपूर्ण हो गई। वांग युवान युवान वास्तव में दक्षिण पूर्वी किले में लड़ रहा था। उनके बाएँ हाथ में विशाल दिव्य आत्मा ढाल थी और उनके दाहिने हाथ में ब्लेडस्टॉर्म था। वह पूरी तरह से कत्लेआम में थी, इस हद तक कि वह ये बताने में भी सक्षम नहीं थी कि दुश्मन का कितना खून उस पर लगा हुआ था। अध्याय पाँच सौ उनसठ युद्ध भाग दो की खूनी देवी के आँसू। पवित्र युद्ध लगभग दो वर्षों तक चला था और दोनों पक्षों की ओर से खपत बहुत अधिक थी। मूल रूप से राक्षस सेना अधिक शांत लग रही थी, केवल कभी कभार कुछ सांकेतिक हमले कर रही थी। फोर्ट साउथ ईस्ट ने अपने सैनिकों को आराम देने के लिए इसका फायदा उठाया, लेकिन किसी कारण से किसी को पता नहीं चला। एक सप्ताह पहले राक्षस सेना ने एक बार फिर चौतरफा हमला किया और यह हमला पिछले वाले से भी अधिक भयंकर था। तुरंत साउथ माउंटेन पास की सभी शक्तियाँ युद्ध के मैदान में शामिल हो गईं और फिर एक अजेय युद्ध शुरू हो गया। अब पूरा किला खून की दुर्गंध से भर गया था। वांग युवान युवान अभी भी पहले स्थान पर खड़ा था। युद्ध के मैदान की पंक्ति, दीवारों की रक्षा। पवित्र युद्ध के समय की तुलना में उनकी ढाल और तलवार पर खून के रंग की मोटी परत चढ़ गई थी। वह न केवल शत्रु को भेदने के कारण था, बल्कि अनगिनत नरसंहारों से जन्मी भीषण आक्रामकता को लेकर भी था। वांग युवान युवान की शक्ल पहले से बहुत अलग नहीं थी, लेकिन उसका आचरण आसमान से जमीन तक बदल गया था। वह बेहद ठंडी और स्थिर थी। नरसंहारों के बीच भी उनका रूप बिल्कुल नहीं बदला, भले ही उनका पूरा शरीर खून की दुर्गंध से भर गया था। यहाँ तक कि योद्धा के मंदिर के वे दिग्गज भी उसकी उग्र और क्रूर हरकतों की तुलना नहीं कर सकते थे। और वांग युवान युवान की खेती में तेजी से प्रगति हुई। निरंतर वध से उसने बड़ी मात्रा में हत्या का इरादा जमा कर लिया और किसी अज्ञात विधि से उसने अपने विशाल दिव्य आत्मा शील्ड की उत्तेजना के कारण लगातार तोड़फोड़ की। अब उसकी साधना पहले ही झांग फैन फैन से आगे निकल चुकी थी, जिसकी सातवें चरण में सफलता बहुत समय पहले हुई थी। उनके समर्पण ने योद्धा के मंदिर के प्रत्येक आलाकमान को प्रभावित किया। सातवें चरण की पांचवी रैंक, ये वह स्तर था जिस पर वांग युवान युवान की आंतरिक आध्यात्मिक ऊर्जा वर्तमान में पहुँची थी। इसके अलावा उसके हाथ में भयानक नरसंहार के हथियार थे। अगर ऐसा विकल्प चुना जाता तो वह निश्चित रूप से नरसंहार की देवी कहलाने की पूरी तरह से हकदार थी। पवित्र युद्ध की शुरुआत से लेकर वर्तमान समय तक उसने कभी कोई लड़ाई नहीं हारी थी। अधिक से अधिक वह अपनी शारीरिक शक्ति की थकावट और बह जाने के कारण बेहोश होने से पहले पाँच दिन और पाँच रातों तक किले क्षेत्र में लड़ती रह सकती थी। होश में आने के बाद वह किसी की भी रुकावट की परवाह किए बिना दक्षिण पूर्व माउंटेन दर्रे पर वापस आ जाती थी। अब तक वांग युवान युवान को लंबे समय से दक्षिण पूर्व किले के नायक के साथ साथ योद्धाओं के भारी बहुमत द्वारा एक आदर्श के रूप में प्रतिष्ठित किया गया था। झांग फैन फैन के पास अपना स्वयं का दानव शिकार दस्ता नहीं था और वह पूरे समय चुपचाप वांग युवान युवान का पीछा कर रहा था। उसने उसे समझाने की कई बार कोशिश की और कई बार वह उसकी खातिर दुश्मनों को रोकने के लिए उसके सामने कूद गया और फिर भी वांग युवान युवान ने कभी भी उसकी बात नहीं मानी।
अंत में वांग युवान युवान के रवैये में भी धीरे धीरे बदलाव आया। उसके दृढ़ संकल्प को देखकर उसकी भावनाएँ वास्तव में कमज़ोर नहीं हुई, बल्कि और भी मज़बूत हो गईं। और इसके अलावा वह वांग युवान युवान से भी प्रभावित होने लगा। उसने गार्डियन नाइट से बदला लेने वाले नाइट में अपना रास्ता बदल लिया, हत्या के उन्माद में अपना हिस्सा हासिल कर लिया, भले ही वांग युवान युवान की तुलना में काफी कम था। इस समय झांग फेंग फेंग उसके बगल में खड़ा था, उसका कवच बहुत पहले से कई रंगों से ढका हुआ था। एक हाथ में भारी तलवार दुश्मन को मारने के लिए समर्पित थी और उसके दूसरे हाथ में ढाल पूरी तरह से वांग युवान युवान पर लक्षित हमलों को रोकने के लिए समर्पित थी। वे दोनों लाशों के पहाड़ से बाहर निकल रहे थे। यदि ये उनके पास उपलब्ध स्पिरिट स्टोव की सुरक्षा और योद्धा के मंदिर के उच्च अधिकारियों की सतर्क नजर नहीं होती तो कौन जानता था कि अब तक वे कितनी बार युद्ध के मैदान में मर चुके होते। तीन विशाल दानव भालू, जिन्हें गुलेल से मार दिया गया था, सीधे किले की ओर वे बड़े हथौड़े हराते हुए उन दोनों के पीछे चले गए और वांग युवान युवान के हमलों का सामना करना पड़ा। टकराना। दानव भालू का पहला हमला झांग फैन फैन के ढाल ब्लॉक से हुआ था, जबकि दूसरा हमला उसकी भारी तलवार से हुआ था। भरी कराह के साथ झांग फैन फैन ने कुछ खून उगल दिया। उसने पहले ही गिनना बंद कर दिया था कि उसे कितनी बार ऐसी चोटें लगी थीं और उसे इसकी आदत भी पड़ने लगी थी। एक हिंसक झड़प में दो दानव भालुओं को जबरन खदेड़ दिया गया। झांग फैन फैंग ने जो कुछ भी किया वह वांग युवान युवान को उसके लिए समय देने के लिए किया। डिवाइन सोल शील्ड ने दो हथौड़ों को तोड़ दिया और उसके बाद जो परिणाम आया उसे ब्लड स्टॉर्म का नाम दिया गया। किले में एक और नरसंहार हुआ। यहाँ तक कि दानव भालू की सरासर हिंसा के बावजूद अन्य दो मदद नहीं कर सके, लेकिन अपने साथी को खून के तूफान से मारे जाने को देखकर कुछ डर दिखा रहे थे। घबराहट में उन्होंने आगे बढ़ने की इच्छा खो दी क्योंकि वे वांग युवान युवान के नरसंहार का सामना करने की हिम्मत नहीं कर रहे थे। विशाल दिव्य आत्मा ढाल जमीन पर टिकी हुई थी। वांग युवान युवान ने गहरी साँसें ली। झांग फैन फैंग पर लगभग खून के रंग की नजर डालते हुए उसने उसकी ओर थोड़ा सिर हिलाया। झांग फैन फैंग ने फिर मुस्कुराते हुए कहा, मैं ठीक हूँ, जाओ थोड़ी राहत ले लो, मैं अपनी सुरक्षा बनाए रखूंगा। वांग युवान युवान चुप रहे। कई बार सौहार्द के लिए शब्दों की नहीं बल्कि दर्ज की गई भावना की आवश्यकता होती है। ठीक इसी समय प्रकाश का एक सुनहरा स्तंभ कहीं से प्रकट हुआ जिसने वांग युवान युवान को अंदर से घेर लिया। फिर एक और झांग फैन फैन पर उतरा। घनी गर्मी और बहुत सुखद रोशनी ने तुरंत उनके शरीर को पोषण दिया। मधुर ध्वनियों के बीच दो सुनहरे देवदूत कहीं से प्रकट हुए, अपने छह पंखों को फड़फड़ाते हुए और पीछे से झांग फानफेंग और वांग युवान युवान का समर्थन कर रहे थे। वे पहले से ही तीन दिन और तीन रातों से दक्षिण पूर्व पर्वतीय दर्रे पर लड़ रहे थे और वे काफी थके हुए और घायल थे। उनकी आध्यात्मिक ऊर्जा पहले से ही खत्म होने के करीब थी, इसलिए इस बार ये दो शक्तिशाली उपचार मंत्र उनके लिए आवश्यक सही मदद से कम नहीं थे। उनकी शारीरिक शक्ति और आध्यात्मिक ऊर्जा दोनों आश्चर्यजनक गति से ठीक हो गईं।
सबसे बढ़कर झांग फैन फैंग ये देखकर बहुत आश्चर्यचकित हुआ कि वांग युवान युवान पर चमकने वाली सुनहरी चमक कितनी शुद्ध थी। सुनहरे रंग के अलावा स्वर्गदूतों की वह छवि हल्की सी शुद्ध और पवित्र आभा बिखेरती है। वांग युवान युवान की आँखों में भरा खून का रंग अप्रत्याशित रूप से तेज़ी से उसके आलिंगन में गायब हो गया। कहने का तात्पर्य ये था कि वह न केवल उसके घावों को ठीक कर रही थी, बल्कि उसकी आत्मा से भरी आत्मा को भी आराम दे रही थी। ये पहली बार था जब झांग फैन फैंग ने एंजल के आलिंगन का ऐसा उपयोग देखा था, जो शरीर और आत्मा दोनों को ठीक करता था। अवचेतन रूप से झांग फैन फैंग और वांग युवान युवान ने अपना सिर उठाया और देखा कि चार आकृतियाँ आकाश से उनकी ओर आ रही हैं। समूह के दो शूरवीर एंजल के आलिंगन के उपयोगकर्ता थे। जैसे ही वे तेज़ी से ज़मीन पर उतरे, अग्नि लाल कपड़े पहने जादूगर के फायर क्लाउड क्रिस्टल स्टाफ से बड़ी संख्या में आग के गोले निकले, जिससे एक बड़े क्षेत्र में राक्षसों का सफाया हो गया, चाहे वे ज़मीन पर हो या आकाश में। नीली आग के इन गोलों से बारबेक्यू की घनी गंध उत्पन्न हुई, जो स्पष्ट रूप से राक्षस सैनिकों को जलाने से आई थी। कुछ बल्कि अधिक स्ट्रॉन्ग इस भाग्य से बच गया, जिसमें पिछले दो दानव भालू भी शामिल थे जो अभी अभी किनारे से भागे थे, लेकिन वे सभी प्रकाश की धूसर चमक के बीच मर गए। लगभग एक सांस के भीतर झांग फैंग फैंग और वांग युवान युवान को सौंपी गई दीवार का हिस्सा काफ़ी शांत हो गया। हान यू अपनी भारी ढाल लहराते हुए आगे बढ़ा, जिसे उसने अपने सामने रख लिया। लिन शिन अपने कर्मचारियों के हमलों को जरा भी न रोकते हुए उसकी पीठ तक पहुँच गई। अग्नि जादूगर की शक्तिशाली आक्रामक शक्ति पूरी तरह से प्रदर्शित हुई। उनके शक्तिशाली जादुई हमले के सामने कोई भी दानव फ़िलहाल उनसे संपर्क करने में सक्षम नहीं था। हान यू, लिन शिन, के वांग युवान युवान की आवाज़ कर्कश थी, अविश्वास से भरी हुई। पवित्र युद्ध की शुरुआत के बाद से ये पहली बार था कि हथियार पकड़ने वाले हाथ कांप रहे थे। युवान युवान, मैं भी यहाँ हूँ। गोल्डन कास्ट आर्मर मास्क के पीछे से हाउचेन की आवाज़ आई। बजना। वांग युवान युवान के हाथों में मौजूद हथियार उसी समय गिरे जब उसका शरीर झटके से गिरने की कगार पर था, लेकिन झांग फैन फैंग उसका समर्थन करने के लिए दौड़ा। बॉस बॉस, आखिरकार आप लोग आ गए। दक्षिण पूर्वी किले में वांग युवान युवान, जिसने तुलना से परे विरोध किया और रक्तपिपासु युद्ध देवी ने जमकर हमला किया, वास्तव में उसने अपनी भावनाओं पर नियंत्रण खो दिया और फूट फूट कर रोने लगा। लॉन्ग हाओ चेन आगे बढ़े और उस पर खून के निशान की परवाह किए बिना उसे जोरदार गले लगाया, हम पहुँचे। और अब हमें यंग र और सिमा से मिलने जाना है। चौसठवें commander grade demon hunt squad में सुधार हो रहा है। नहीं, जिस दिन वह सुधर जाएगा, उस दिन राजा ग्रेड में हो जाएगा। मह मह, वांग युवान युवान अवाक थी, क्योंकि उसके आँसू अनियंत्रित रूप से बह रहे थे। उसके आत्मविश्वास की कमी के कारण वह शायद वह थी जिसने टीम में सबसे दर्दनाक समय बिताया था। लगभग दो वर्षों तक वह लगभग हर दिन मौत के कगार पर लड़ती रही, हताश लड़ाइयों में ब्रेक ढूंढती रही। ऐसा इसलिए था ताकि जिस दिन वे अपनी टीम में सुधार कर सके, उस दिन वह दूसरों से पीछे न रहे।
लोंग हाओचेन आए और कईर, हान यू और लिन शिन भी आए। वे मुझे नहीं भूले हैं और वे मेरे लिए आए हैं। तो हमारा दानव शिकार दस्ता अंततः सुधार कर रहा है। इस पल में वांग युवान युवान को पूरी तरह से ताकत से रहित महसूस हुआ। आखिरकार उसकी मन की खींची हुई स्थिति शांत हो गई। वह अब अपनी भावनाओं को नियंत्रित करने में असमर्थ हो गई। लोंग हाओचेन ने उसे झांग फैन फैन की बाहों में लौटा दिया, भाई झांग, धन्यवाद। झांग फैन फैन ने हल्के से आह भरी, युवान युवान के संबंध में उसने जो कुछ भी किया वह केवल मेरे भले के लिए था। मैं अपने साथियों की रक्षा करने में सक्षम नहीं हूँ, इसलिए यदि मैं उसकी रक्षा करने में भी सक्षम नहीं हूँ तो मैं केवल उस गंतव्य तक उसका पीछा कर सकता हूँ। लोंग हाओचेन ने तब कहा, जब तक वांग युवान युवान भावनात्मक रूप से अस्थिर है, मैं उसे भाई झांग के संरक्षण में छोड़ता रहूँगा। ये लड़ाई खत्म होने के बाद बात करते हैं। जैसे ही उसने अपना दाहिना हाथ उठाया, तरंगित प्रकाश उसकी मुट्ठी में आ गया। उसके पैरों की नोक जमीन पर लगी। लोंग हाओचेन एक चाल में हान यू की तरफ आ गया। स्थिति को देखकर कोई भी देख सकता है कि लिन शिन और कईर आक्रामक थे, जबकि हान यू बचाव में थे। जब तक आठवीं सीढ़ी पर कोई शत्रु शक्ति नहीं आएगी, तब तक ये रक्षात्मक मोर्चा शायद ही टूटेगा। लोंग हाओचेन पीछे हट गए और जल्दी से हान यू की पीठ तक पहुंचा और फिर जप करना शुरू कर दिया। जब से उन्हें एकांत से मुक्त किया गया, लोंग हाओचेन अक्सर एक हल्के तात्विक जादूगर के करीब हो गए। इसके अलावा उनके प्रकाश तात्विक मंत्र जादूगरों की तुलना में अधिक शक्तिशाली थे। उनके तत्व के साथ भगवान की चुनी हुई आत्मीयता अक्सर उन्हें अपनी सीमा पर जादू फैलाने में सक्षम बनाती है। जिस समय उन्होंने गुफा में अध्ययन किया, उस समय लोंग हाओचेन ने ज्यादातर गार्डियन नाइट्स की रक्षात्मक क्षमताओं और उपचार क्षमताओं पर ध्यान केंद्रित किया। भगवान के चुने हुए व्यक्ति के रूप में अपने महान लाभ पर भरोसा करके वह नौवें चरण के पवित्र शूरवीर की तरह कुछ समय के लिए एक डोमेन भी रख सकता था। यहीं से वे कुछ प्रकाश तत्व निषिद्ध मंत्र भी आए थे। अध्याय 560 युद्ध भाग तीन की खूनी देवी के आंसू। उनके मंत्रोच्चार के समय लोंग हाओचेन के शरीर पर सुनहरी रोशनी लगातार तीव्र होती गई। हवा में बड़ी मात्रा में प्रकाश सार उसके साथ गूंजने लगा, लेकिन फिर भी उसके चेहरे पर बहुत घृणित भाव था। जैसा कि उसे उम्मीद थी, वही जादू हमेशा हर पल एक ही शक्ति प्रदर्शित नहीं करेगा। भाग्य सदैव उसका साथ नहीं दे सकता। लोंग हाओचेन पवित्र वर्षा का जाप कर रहा था, लेकिन इस बार वह सभी प्रकाश सार को इकट्ठा नहीं कर सका और पिछले चमत्कारी दृश्य को जन्म नहीं दे सका। ये केवल प्रकाश की बौछार के रूप में समाप्त हुआ। प्रकाश का एक शानदार सुनहरा स्तंभ कहीं से प्रकट हुआ, जिसने अपने चारों ओर के पूरे क्षेत्र को रोशन कर दिया। हालांकि प्रकाश की वर्षा पवित्र वर्षा से कहीं अधिक अतुलनीय थी, अंत में यह आठवें चरण के उपचार मंत्र के रूप में बनी रही, जो लगभग एक हजार वर्ग मीटर की परिधि को कवर करने के लिए पर्याप्त थी।
उनकी सीमा में दक्षिण पूर्व माउंटेन पास के सभी योद्धा और जादूगर बहुत प्रभावी ढंग से ठीक हो गए थे और राक्षसों ने कुछ हरा धुआँ छोड़ा, जबकि उनका आक्रमण बहुत कमज़ोर हो गया था। फिर भी प्रकाश की वर्षा अंततः प्रकाश की वर्षा ही थी। इसके प्रभाव का क्षेत्र, उपचार दक्षता और अवधि सभी निषिद्ध पवित्र वर्षा मंत्र से अतुलनीय थे। इस प्रकार राक्षसों का आक्रमण केवल थोड़ा ही नियंत्रित हुआ, जिससे सैनिकों को थोड़ा आराम का समय मिल गया। उपचार के बाद प्रकाश की वर्षा पहले ही समाप्त हो चुकी थी और दानव सेना ने लहरों में अपना आक्रमण जारी रखा। लिन शिन थोड़ा पीछे हट गया था। निरंतर आक्रामक मंत्र ने उसकी आध्यात्मिक ऊर्जा को बहुत अधिक नष्ट कर दिया और यद्यपि उसे फायर ड्रैगन विंग्स से बढ़ावा मिला था, लेकिन उसे अपनी आध्यात्मिक ऊर्जा को पुनः प्राप्त करने के लिए कुछ समायोजन समय की आवश्यकता थी। अपने शक्तिशाली जादुई हमलों के बिना राक्षसों ने तुरंत किले के खिलाफ अपना आक्रमण जारी रखा। उनके अगुआ में वास्तव में ल्यूक कबीले के कुछ अदृश्य शैतान थे। वे कठोर दीवारों को भेद नहीं सके, लेकिन उन्होंने बिना किसी हिचकिचाहट के अपनी तेज भुजाओं को आगे की ओर कर दिया। हान यू ने इन शत्रुओं के प्रति शांति से जवाब दिया, उपलब्धि का लालच नहीं किया। उसके दोनों हाथों ने अपनी ढाल पकड़ रखी थी, अपनी इंद्रियों से आसपास के वातावरण को घेर लिया था, अपने पीछे लॉन्ग हाओचेन और लिनशिन का पूरी तरह से बचाव कर रहा था। Holy light shield shield charge, दैवीय बाधा और शील्ड वॉल। हान यू द्वारा कई महान रक्षात्मक ढाल कौशल का उपयोग किया गया था, जो गतिहीन खड़ा था, फिर भी 20 मीटर की सीमा के भीतर सभी राक्षसों की प्रगति को रोक रहा था। धूसर रोशनी की एक लकीर की तरह मौत की रोशनी कई आगे बढ़ी। कोई भी स्थान जहाँ ये हुआ, यहाँ तक कि दृढ़ भालू भी राक्षसी के पास विरोध करने का जरा भी उपाय नहीं था। डेथ गॉड्स कित की तीक्ष्णता को केवल भयानक के रूप में वर्णित किया जा सकता है, और इसके अलावा उसकी दिव्य गति को जोड़कर किनारे पर हान यू की रक्षा में सभी अंतराल पूरी तरह से पूरक थे। लॉन्ग हाओचेन ने फिर भी हमले में भाग नहीं लिया, एक के बाद एक गार्डियन नाइट का जादू जारी किया। विश्वास का प्रभामंडल, अभिभावक का अनुग्रह, कठोरता का प्रभामंडल, आध्यात्मिक एकत्रीकरण का प्रभामंडल, पवित्र प्रभामंडल। उनके द्वारा छोड़े जाने पर प्रत्येक प्रभामंडल प्रकार की क्षमता सामान्य शूरवीरों से आगे निकल जाती थी और एक बहुत बड़े क्षेत्र को कवर करती थी। वह क्षेत्र को एक निश्चित दिशा में भी फेंक सकता था ताकि वह फैल जाए और किले के अन्य किनारों को ढक दे। उनके प्रकाश मंत्रों की श्रृंखला के कारण किले के लगभग एक तिहाई योद्धा किसी प्रकार के प्रभामंडल से संचालित थे। यद्यपि हेलो की यह श्रृंखला बहुत अधिक बढ़ावा देने वाली साबित नहीं हुई, लेकिन इसमें प्रकाश तत्व के गुण थे, जिससे न केवल सहयोगियों का मनोबल काफी बढ़ गया, बल्कि सैनिकों की आक्रामक ताकत और उत्तरजीविता भी बढ़ गई। सबसे अधिक, सबसे उल्लेखनीय चीज पवित्र प्रभामंडल थी। राक्षसों के विरुद्ध युद्ध में ये सबसे उपयोगी में से एक था। उसके क्षेत्र में योद्धाओं के सभी हमलों से पवित्र प्रकाश गुण प्राप्त हुए। राक्षसों के खिलाफ उसकी मारक शक्ति में ये जबरदस्त वृद्धि हुई और उसकी सीमा में प्रवेश करने पर किसी भी अंधेरे विशेषता वाले दुश्मन की ताकत तुरंत कम हो गई। निश्चित रूप से रक्षा और आवेगों की तुलना में लॉन्ग हाओचेन का आक्रमण बेहतर था।
लेकिन वह एक पर एक स्थिति या निर्णायक एक बनाम कई लड़ाई में नहीं था। युद्ध के मैदान में एक गार्जियन नाइट की उपयोगिता एवेंजर नाइट से तुलनीय थी। भगवान द्वारा चुने गए व्यक्ति के रूप में उन्हें जो लाभ मिला, उसने लॉन्ग हाओचेन की प्रत्येक क्षमता द्वारा प्रदान किए गए प्रोत्साहन को एक सामान्य शूरवीर की तुलना में कम से कम तीन गुना अधिक प्रभावी बना दिया। कम खपत वाली ये प्रवर्धित तकनीकें लगभग निर्बाध रूप से चालू की गईं। एक पल के लिए दक्षिण पूर्वी किले से घिरा एक तिहाई क्षेत्र चमकदार सुनहरी चमक में डूब गया। थोड़े समय की रिकवरी के बाद लिन शिन भी हमलों की एक श्रृंखला शुरू करते हुए युद्ध में लौट आया। जहाँ तक उसके हृदय की अग्नि की लपटें पहुँची, आग के नीले महासागरों ने राक्षसों की प्रगति और हमलों को बहुत सीमित कर दिया। और जिस क्षण उनके सबसे शक्तिशाली हमले आए, हान यू और कईयर कुछ आध्यात्मिक ऊर्जा प्राप्त करते हुए किनारे से गायब हो गए। उनके बीच आपसी समझ पहले से ही बेहद गहरी थी। इतने लंबे समय तक अलग रहने के बाद भी उनके संयुक्त हमले अभी भी इतने सामंजस्यपूर्ण थे। यह आपसी समझ उनके पूर्ण विश्वास से आई है। यह विशेष रूप से टीम की आत्मा के रूप में कार्य करने वाले लॉन्ग हाओचेन की उपस्थिति के कारण था, जिसने चौसठवें commander great demon hunt squad को बिना किसी डर के शक्तिशाली कदम उठाने की अनुमति दी। बजना। लॉन्ग हाओचेन के बाईं ओर से धातु की आवाज़ें गूंजती हैं, साथ में एक उत्साहित चिल्लाती है, कई, बस दाईं ओर ध्यान केंद्रित करें और बाईं ओर मुझ पर छोड़ दें। लॉन्ग हाओचेन ने ये देखने के लिए अपना सिर एक तरफ़ झुकाया कि वांग युवान युवान उसके पक्ष में शामिल हो गया है। टकराव की वे धात्विक ध्वनियाँ विशाल दिव्य आत्मा ढाल और रक्त तूफ़ान से आईं। युवान युवान, आप, लॉन्ग हाओचेन ने आश्चर्य से कहा। लॉन्ग हाओचेन द्वारा जारी प्रभामंडल में डूबा हुआ वांग युवान युवान का शरीर सुनहरी चमक की एक परत से ढका हुआ था। बॉस, उसे कैसे छोड़ा जा सकता था? आप जानते हैं, मैं बहुत लंबे समय से हमारे आमने सामने लड़ने की प्रतीक्षा कर रहा था। देवदूत के आलिंगन से उपचार प्राप्त करने के बाद वांग युवान युवान ने अपनी कुछ ताकत वापस पा ली। वह सबसे बड़ी मानसिक बदलाव वाली महिला थी। लॉन्ग हाओचेन और अन्य लोगों के आगमन ने स्पष्ट रूप से उसे अपने ऊपर डाले गए गहरे दबाव को हल्का करने की अनुमति दी, लेकिन इससे उसमें अटूट जुझारूपन भी बढ़ गया। अपने अधिक परिचित साथियों के साथ लड़ने में सक्षम होना उसकी आँखों में परम खुशी थी। लॉन्ग हाओचेन और अन्य चार को सामने से अनकही समझ के साथ समन्वय करते हुए देखकर वह कैसे शांति से पीछे रह सकती थी। कुछ मिनटों तक मानसिक रूप से ठीक होने के बाद वह तुरंत लॉन्ग हाओचेन के पक्ष में शामिल हो गई। लॉन्ग हाओचेन ने वांग युवान युवान को नहीं रोका, वह जानता था कि उसके पास उसे रोकने का कोई रास्ता नहीं था। अच्छा तो आइए मिलकर लड़ें। युवान युवान, अपनी जंजीरों को सक्रिय करो। हाँ कप्तान, वांग युवान युवान ज़ोर से चिल्लाया। अपने प्रारंभिक अलगाव के समय चौसठवें commander great demon hunt squad के सभी सदस्यों ने स्वेच्छा से सोल बाइंडिंग चेन को निष्क्रिय कर दिया, क्योंकि उन्हें नहीं पता था कि अलगाव के इस समय उनका क्या सामना होगा। कोई भी अपने सहयोगियों को इसमें शामिल नहीं करना चाहता था। पुनर्मिलन के बाद सोल बाइंडिंग चेन एक के बाद एक जुड़ गई, जो इस बात का प्रतीक है कि वे समग्र रूप से फिर से एकजुट हो गए हैं।
मिलने के बाद उनके दस्ते के सभी सदस्य पहले से काफी मजबूत हो गए थे। उनके जीवन और मृत्यु के अनुभवों ने उन्हें इस टीम का खजाना और भी अधिक बना दिया, क्योंकि उनके अनुभव और ताकत में नाटकीय रूप से वृद्धि हुई। सात में से पांच पहले ही इकट्ठे हो चुके थे और उनकी टीम की अधिकांश ताकत वापस आ गई थी। वांग युवान युवान ने बाईं ओर को कवर किया और अपने दो हथियारों के साथ शक्ति का एक शक्तिशाली प्रदर्शन किया। लॉन्ग हाओचेन संरचना के केंद्र में बैठा था और प्रभाव जादू का उपयोग करने में अपना पूरा दिल लगा रहा था। टेम्पल ऑफ द वॉरियर के आला कमान ने इस बदलाव को बहुत पहले ही नोटिस कर लिया था। युद्ध के मैदान में शामिल होने के लिए इन चारों की अचानक उपस्थिति ने उन्हें बहुत आश्चर्यचकित कर दिया, लेकिन लॉन्ग हाओचेन और हान यू से निकलने वाली पवित्र प्रकाश की सघन विशेषता के कारण उन्होंने उन्हें नहीं रोका। लॉन्ग हाओचेन के सोने के पिघले हुए कवच को देखकर उन्हें बहुत सदमा लगा। Gold foundation knights knight temple की ताकत का केंद्र थे। जब तक ये किसी महत्वपूर्ण मिशन के लिए न हो, वे आसानी से रेजिस्टिंग ड्रैगन माउंटेन पास नहीं छोड़ेंगे। तो एक गोल्ड फाउंडेशन नाइट अचानक एक समूह को दक्षिण पूर्व माउंटेन दर्रे की ओर ले जाने के लिए कैसे आ गया? कियू योगहाओ के नेतृत्व में युद्ध के देवता और युद्ध के सम्राट सभी आठ महान राक्षस देवताओं का सामना कर रहे थे। लॉन्ग हाओचेन को एक के बाद एक आवेगपूर्ण मंत्र जारी करते हुए देखकर वे मदद नहीं कर सके, लेकिन गुप्त रूप से उच्च प्रशंसा महसूस कर रहे थे। वे अभिभावक शूरवीर हैं। सभी व्यवसायों के बीच गार्जियन नाइट्स युद्ध के मैदान में अत्यधिक उपयोगी थे। वे बचाव, समर्थन, हमला और यहाँ तक कि उपचार भी कर सकते थे। एक शक्तिशाली पूरी तरह से घिरा हुआ गार्जियन नाइट टोकन को पूरी तरह से उलट सकता है। कियू योगहाओ और योद्धा के मंदिर के बिजलीघर आकाश में तैर रहे थे, स्थिति को स्पष्ट रूप से देख रहे थे। लॉन्ग हाओचेन के समूह के आगमन के बाद से प्रकाश की वर्षा जारी होने से दक्षिण पूर्व पर्वतीय दर्रे में दबाव स्पष्ट रूप से कम हो गया था। राक्षसी आक्रमण को बहुत दबा दिया गया। इन कुछ लोगों की बड़ी उपस्थिति का विश्लेषण योद्धा मंदिर नेता के रूप में कियू योगहाओ द्वारा किया गया था। शूरवीर जादूगर हत्यारा शूरवीर योद्धा। रुको, वांग युवान युवान वास्तव में बिना किसी आवाज के उनके साथ समन्वय कर रहा है। क्या वे उसके उस दानव शिकार दस्ते से हो सकते हैं? इस बिंदु पर पहुंचकर कियू योगहाओ गहरे आश्चर्य को महसूस करने के अलावा कुछ नहीं कर सका। उनकी यादों में वह समय तुरंत उभर आया जब एक युवक योद्धा के मंदिर के अंदर तलवार के इरादे के गहरे रहस्य छोड़ गया। रुके, क्या लगातार बूस्ट मंत्रों का उपयोग करने वाला गोल्ड फाउंडेशन नाइट वही हो सकता है? तो क्या सचमुच वह दो साल से भी कम समय में इतनी आगे बढ़ गया? टेम्पल अलायंस में दो साल से भी कम समय पहले हुए उस सम्मेलन को याद करते हुए कि यू योगहाओ जटिल भावनाओं को उभरने से रोक नहीं सके। युद्ध के मैदान में गार्जियन नाइट की क्या भूमिका है? ये बचाव या उपचार नहीं है, हमला तो बिल्कुल भी नहीं। यह आपके साथियों के जीवन को यथासंभव लंबा करने के लिए है।
जब तक आप इसे समझते हैं और इसे संभालते हैं, आप वास्तव में एक योग्य गार्जियन नाइट होंगे। उनके दादाजी के शब्द उनके दिमाग में गूंजते रहे। हाओचेन द्वारा प्रभामंडल का उपयोग अधिक से अधिक उपयुक्त हो गया, उनका प्रभामंडल बढ़ी हुई दक्षता के साथ एक साथ बह रहा था। सोने के पिघले हुए कवच की पुनर्प्राप्ति ने उसे पांचवें चरण में चरम पर पहुंचने वाले इन हेलो प्रकार के मंत्रों का पूरी तरह से उपयोग करने के लिए आध्यात्मिक ऊर्जा की लगभग अटूट आपूर्ति प्रदान की। शुद्ध गति के मामले में, हालांकि वह अभी भी लिन शिन जैसे शुद्ध जादूगर से नीचे था, उसकी सीमा उसी स्तर के जादूगर या यहां तक कि लिन शिन से तुलना करने से परे थी।